Station का पहला पॉडकास्ट देखिए आज। Railway station कौन सा? एक ऐसा railway station हिंदुस्तान के अंदर जो क्लेम किया जाता है कि इससे कमाल का एक्सपीरियंस किसी railway station का नहीं है। Gandhinagar railway station.
विजन था कि railway station के ऊपर एक तीन सौ से चार सौ कमरे का होटल होना चाहिए।
Five
लोगों का ये पूरा विश्वास था कि इस होटल में कोई आकर रुकेगा नहीं। फाउंडेशन का डिज़ाइन पूरा फाइनल करूँ और उसके बाद काम चालू कराऊँ तो मेरा बारिश का सीज़न शुरू हो जाता तो फिर मेरे चार महीने निकल जाएँगे।
हम्म। काम रुक जाएगा जी।
तो हमने फिर ये भी रिस्क ली कि बिना फाउंडेशन का डिज़ाइन पूरा फाइनल हुए हमने काम चालू करा दिया। एक बहुत बड़ा और चैलेंज है कि अब इस होटल के अंदर तेईस मीटर ऊपर होटल का जो ग्राउंड फ्लोर है ट्रैक के तेईस मीटर तो वहाँ तक लोग कैसे पहुँचेंगे? होटल में नॉट ओनली साउंड प्रूफ हमने बुलेट प्रूफ भी है ना रूम्स बनाए।
अच्छा।
क्योंकि यहाँ पर हमने प्रेसिडेंशियल स्वीट वगैरह उस हिसाब से बनाया कि देशों के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति आके इसमें रुक सके।
हम्म। डिग्नेटरीज भी आएँगे।
तो जितना आईफिल टावर में स्ट्रक्चरल steel लगा हुआ है, लगभग उतना स्ट्रक्चरल steel हमने इसमें लगाया।
जी।
अच्छा नज़र आता
तो क्या ये कहना सही होगा सर कि हिंदुस्तान में किसी भी ट्रेन से स्टेशन की तरफ़ एंट्री करते हुए ये विजुअल ये एक्सपीरियंस आपको नहीं मिलता होगा जो गांधीनगर में मिलता होगा?
बिल्कुल। इसको बनाते दौरान कोविड आ गया था।
हाँ। हाँ।
और कोविड वाले चैलेंज को हमने कैसे जो है उसको एनकाउंटर किया और फिर भी हमने इस प्रोजेक्ट को जुलाई 2021 में हमने इसको
JK super podcast की जनता बहुत सारे एयरपोर्ट्स देखे आपने बहुत सारे कमाल कमाल के पॉडकास्ट देखे ट्रेन्स के पॉडकास्ट देखे ब्रिजेस के पॉडकास्ट देखे टनल्स के पॉडकास्ट देखे railway station का पहला पॉडकास्ट देखिए आज। Railway station कौन सा? एक ऐसा railway station हिंदुस्तान के अंदर जो क्लेम किया जाता है कि इससे कमाल का एक्सपीरियंस किसी railway station का नहीं है। Gandhinagar railway station. ऐसा railway station दुनिया में पहली बार शायद या फिर इंडिया में पहली बार जिस पे ट्रैक के ऊपर एक five star hotel बना है। और इसे बनाने का काम जिस ऑर्गेनाइजेशन ने किया है उसी ऑर्गेनाइजेशन के एक बहुत ही की मेंबर यानी कि Dr. Sanjeev Lohia आज हमारे साथ हैं। तो मेरे साथ आप भी उनका स्वागत करिए। नमस्कार सर। सर बहुत बहुत स्वागत है आपका JK Super Podcast में। कैसे हैं सर आप?
बिल्कुल अच्छा है।
सर बहुत खुशी हो रही है आपसे मिलके। पिछले कुछ समय से सर देश के अंदर एक railway station का बहुत चर्चा है सर। बहुत लोग लोगों ने नाम सुना, मैंने प्रधानमंत्री के हैंडल से देखा भी, उन्होंने उसके बारे में पोस्ट भी किया है। बहुत कमाल का एक railway station जो हम देख रहे हैं, मैं तो गया नहीं सर, जाने का अभी तक सौभाग्य प्राप्त नहीं हुआ, लेकिन जो देख रहे हैं बहुत ही एक कमाल की चीज़ बन रही है सर, Gandhinagar railway station. और आप उसके साथ बहुत ही क्लोजली जुड़े रहे हैं सर। तो सर इस बारे में आज बात करेंगे, सबसे पहले शुरुआत करते हैं, अपने बारे में कुछ बताएं सर।
मैं अपने बारे में अगर बताऊं तो मैं एक बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से पला बड़ा हूँ।
जी। जी।
सरकार के टाटपट्टी वाले स्कूल से चालू हुआ, एक गांव के स्कूल से।
जी।
और एक सपना था कि है ना मुझे घर से बाहर रह के पढ़ना है और एक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मेरिट कम मीन्स स्कॉलरशिप एग्ज़ाम हुआ करता था।
हम्म।
उस एग्ज़ाम के तहत मैं बिरला पब्लिक स्कूल पिलानी पहुंचा।
जी।
तो वहाँ से एक ज़िंदगी का नया पड़ाव जिसको कहते हैं चालू हुआ। हिंदी मीडियम से मैं इंग्लिश मीडियम में पहुंचा।
जी।
तो अंग्रेजी हमारे लिए जो है वो छठी क्लास में ए बी सी डी से चालू होती थी और इंग्लिश मीडियम में पहुँचे वहाँ पर तो इंग्लिश के अंदर ही है ना सारी किताबें हुआ करती थी।
जी।
तो एक बहुत बड़ा चैलेंज था।
हम्म। हम्म।
वहाँ से पता लगा कि आईआईटी नाम की चीज़ होती है।
हम्म।
तो फिर आईआईटी के लिए तैयारी की, जबकि हमारे जो प्रिंसिपल थे वो कहते थे भाई आप बोर्ड के अंदर अगर अच्छे मार्क्स आएंगे तो आपका बिट्स पिलानी के अंदर हो जाएगा, तो वहीं के वहीं आप जो है काफ़ी फेमस कॉलेज है।
हम्म। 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 वो भी एक अपने आप में काफ़ी फेमस कॉलेज है।
तो क्या उनका कहना होता था bird in hand is better than two in the bush.
जी जी। ji Ji.
But हमारे सीनियर बैच के अंदर एक व्यक्ति, उनका आईआईटी के अंदर सिलेक्शन हुआ, तो आई थिंक वो पहले व्यक्ति थे जिनका आईआईटी में सिलेक्शन हुआ।
हम्म। हम्म।
तो एक इच्छा जागी कि हाँ आईआईटी में जाना चाहिए।
हम्म। हम्म।
उस वक्त पाँच ही आईआईटी हुआ करते थे।
जी।
आईआईटी का जब एग्ज़ाम दिया उस वक्त हमारे पास साइंस, मैथ्स एंड बायोलॉजी दोनों थी।
जी। हम्म।
तो मैं इंजीनियर और डॉक्टर बस यही दो सबसे इंपॉर्टेंट प्रोफेशन होते थे। तो एम्स का भी एग्ज़ाम दे दिया।
हम्म।
तो आई तो I was fortunate, मैं आईआईटी के अंदर भी बहुत अच्छी रैंक से पास हो गया और एम्स में भी बहुत अच्छी रैंक से पास हो गया।
अच्छा, आपने दोनों एग्ज़ाम दिए। मतलब आपके पास चॉइस थी कि आप एम्स से पढ़ के डॉक्टर भी बन सकते थे और आईआईटी से पढ़ के इंजीनियर भी बन सकते थे। तो सर क्या वजह थी कि आपने इंजीनियर बनने को चुना और डॉक्टर बनने को नहीं चुना?
बिल्कुल बिल्कुल। मज़ेदार उसमें चीज़ ये हुई कि जब आईआईटी में काउंसलिंग के लिए पहुँचे तो उन्होंने कहा कि जी आपको चॉइस देनी पड़ेगी।
हम्म।
हमने कहा इतनी अच्छी रैंक के साथ चॉइस तो ठीक है। हमने कहा घर के पास सबसे कौन सा अच्छा आईआईटी और कौन सी ब्रांच।
हम्म। और घर आपका?
घर हम मेरा उस वक्त जो है रहने वाला मैं यूपी का हूँ, मुरादाबाद का, और पिताजी उस वक्त राजस्थान में जोधपुर में पोस्टेड थे।
जी जी। ठीक।
तो उन्होंने बताया जी कंप्यूटर्स आजकल सबसे अच्छी चल रही, मुझे नहीं कुछ पता था कंप्यूटर्स क्या होता है।
जी।
तो कहाँ की सबसे अच्छी है?
हम्म।
तो आईआईटी कानपुर की सबसे अच्छी कंप्यूटर्स है, तो आईआईटी कानपुर पहली चॉइस दे दी।
हम्म। जी।
तो अच्छा आईआईटी दिल्ली की जब बिल्डिंग में घुसे थे, क्योंकि काउंसलिंग वहीं पर हुई थी, तो बिल्डिंग इतनी ग्रैंड लगी तो दिल किया पढ़ना तो यहीं है।
जी। हम्म।
तो उन्होंने बताया कि आईआईटी दिल्ली में भी कंप्यूटर इसी साल से चालू हुई है।
हम्म।
तो हमने कहा ठीक है, तो हमने दूसरी चॉइस आईआईटी दिल्ली कंप्यूटर्स कर दिया।
जी।
अब कहते जी तीसरी चॉइस दो।
हम्म।
हमने कहा तीसरी चॉइस भी देनी पड़ेगी।
जी।
अब हम बिल्कुल फिर कंफ्यूज हो गए।
जी।
तो उन्होंने पूछा, हमको समझ में नहीं आया, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल कुछ ब्रांच समझ में नहीं आया कि क्या क्या करती हूँ।
जी।
पिताजी सिविल इंजीनियर थे, तो हमने आईआईटी दिल्ली सिविल तीसरी चॉइस
हम्म। ए, कोई ऐसा सिविल इंजीनियर बनने का सपना नहीं था, आपने बस भर दिया।
भर दिया, क्योंकि आईआईटी कान तीन चॉइस, तो अब सिविल भर दी।
जी। मांग रहे थे तीन चॉइस दे दी। हम्म।
तो वो जो प्रोफेसर थे देखा मुझे ऊपर से नीचे, आप श्योर हैं?
हम्म। हम्म।
मैंने कहा हाँ श्योर हैं। पिताजी से पूछा, भाई एक चीज़ पता थी ना कि पिताजी सिविल इंजीनियर है, तो सिविल इंजीनियर, तो उस तरह से आईआईटी दिल्ली में सिविल इंजीनियरिंग में
जी। जी। और पहला दूसरी चॉइस आपको नहीं मिली और मिली तीसरी ही।
मेरी रैंक 117 थी।
जी।
116 पे आईआईटी दिल्ली में कंप्यूटर्स क्लोज हुई, और जिसको कहते हैं ना कि किस्मत एक डायरेक्शन में लेके आना चाह रही थी, तो वो जो डायरेक्शन था वो शायद जो है रेलवे में पहुंचना था।
हाँ हाँ करेक्ट। जी। जी। जी।
तो मैं आईआईटी दिल्ली से सिविल इंजीनियरिंग कर रहा था, तभी एम्स से भी कॉल आ गया।
जी। जी। हम्म।
अब एक फिर बहुत बड़ी दुविधा में पड़ गया कि अब है ना आईआईटी के अंदर भी आप टॉप मोस्ट इंस्टीट्यूट में अपनी चॉइस के हिसाब से हो, अपनी जगह पर हो, और एम्स भी तो फिर काफ़ी मशक्क़त के बाद ये डिसीजन निकाला कि वहाँ पर चार साल टॉप करना पड़ेगा, यहाँ पर दस साल करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। जी।
क्योंकि एम्स के कुछ रेजिडेंट डॉक्टर से पूछा, कुछ फिर सफदरजंग के रेजिडेंट डॉक्टर से पूछा, जिस जिसने सुना कि आपका आईआईटी में हो गया है, कहते कहाँ?
हाँ। हाँ। हम्म। आईआईटी जाइए।
तो आईआईटी में इस तरह से कंटिन्यू
जी, तो फिर आप आईआईटी चले गए।
तो आईआईटी चले, आईआईटी में मतलब क्योंकि इंजीनियरिंग का पहले चालू होता था सेशन, तो आईआईटी में उसी तरह से कंटिन्यू कर गया।
जी। जी जी। और शायद आप बहुत कम व्यक्तियों में से हैं हिंदुस्तान के अंदर जिन्होंने आईआईटी से बीटेक भी की, एमटेक भी की और पीएचडी भी की। सही कह रहा हूँ सर?
बिल्कुल सही कह रहे हैं। मैं मैं शायद अकेला ऐसा व्यक्ति हूँ जो एक ही इंस्टीट्यूट से बीटेक, एमटेक और पीएचडी तीनों किया है।
केवल व्यक्ति तो नहीं होंगे? जी। किसी भी इंस्टीट्यूट से कहेंगे आईआईटी इंस्टीट्यूट से?
आईआईटी नहीं, लोग लोग नॉर्मली क्या है, किसी दूसरे इंस्टीट्यूट से बीटेक करते हैं, फिर आईआईटी में आके एमटेक करते हैं या पीएचडी करते हैं ताकि आईआईटी का मोहर लगती है।
आईआईटी। जी। जी। करेक्ट।
तो आईआईटी दिल्ली से ही मैंने बीटेक भी किया, वहीं से मैंने एमबीए किया और वहीं से मैंने अर्बन ट्रांसपोर्ट में पीएचडी भी किया।
हम्म। जी। जी। कमाल सर, कमाल। तो अब आपकी एजुकेशन पूरी हो गई, अब आप सर्विस में चले जाते हैं। सर्विस में आपकी सबसे पहली सर्विस क्या है सर?
मैं ये कहूँगा एजुकेशन कभी पूरी नहीं होती, क्योंकि आप आ, आप सीखते रहते हो ज़िंदगी भर।
नहीं होती, सही बात है, लेकिन आपकी एजुकेशन करेक्ट, बिल्कुल सर।
तो वो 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 स्टूडेंट वाली लाइफ अभी भी चल रही है मेरी, भले चाहे मैं साठ साल का लगभग होने जा रहा हूँ, बट स्टूडेंट लाइफ अभी भी चल रही है, सीख रहा हूँ, नई नई चीज़ें अभी भी सीख रहा हूँ।
चल रही है, हाँ। जी जी। जी। जी।
बट हाँ, एक फॉर्मल एजुकेशन जिसको कहते हैं वो वाला ज़रूर।
जी। पूरा हुआ और अब आप सर्विस के
हाँ, अभी 2021 में ही मैंने किया अपना पीएचडी।
अभी कंप्लीट हुआ है आपका, कमाल सर। तो आपका फॉर्मल एजुकेशन यहाँ कंप्लीट हुई, मतलब आप सर्विस में कब चले गए सर?
सर्विस में मैं दो सॉरी मैं मैं करीब तेईस साल के करीब का था, तो मैं सन अट्ठासी में मैंने रेलवेज ज्वाइन किया था।
जी। पहली सर्विस, पहली पोस्टिंग, पहली ज़िम्मेदारी क्या थी sir?
Indian railway service of engineers मैंने ज्वाइन किया था, जो एक ड्रीम था क्योंकि मेरे पिताजी भी रेलवे में थे।
जी। जी। हम्म। जी।
सो ड्रीम था कि सिविल इंजीनियर बन के रेलवे में इंजीनियर बनना है। और पहली पोस्टिंग मेरी थी Chunar. अगर आपने चुनारगढ़ का नाम सुना हो, एक सीरियल भी आता था, तो वहीं Chunar में ही मेरी सबसे पहली पोस्टिंग थी, जो नॉर्दर्न रेलवे का एक्सट्रीम एंड था, जहाँ पर सब लोगों को जिसको काला पानी की सज़ा दी जाती है ना, तो उनको वहाँ पे पोस्ट किया जाता था।
बिल्कुल सुना है सर। जी। जी जी जी। करेक्ट। हाँ।
मैं पहला क्लास वन ऑफिसर था।
ऐसा क्यों कहा जाता है ऐसा क्यों कहा जाता है सर उसे क्लास काला पानी की सज़ा?
नॉर्दर्न रेलवे का फारदेस्ट एंड था और उसके बाद ईस्टर्न रेलवे चालू हो जाती थी मुगल सराय से, तो किसी को भी अगर ट्रांसफ़र करके पनिशमेंट देना है तो उसको सबसे दूर फेंका जाता है।
हम्म। हम्म हम्म। <laughs> अच्छा अच्छा अच्छा।
तो वहाँ पे कोई जाने को तैयार नहीं था हमारे, क्योंकि काफ़ी बड़ा बैच था।
हाँ। जी।
तो जब पोस्टिंग हुआ तो पूछा जा रहा था आप कहाँ जाना चाहते हो, तो Chunar के लिए कोई तैयार नहीं हो रहा था।
हम्म।
मैंने कहा ठीक है, मुझे Chunar भेज दीजिए, कोई दिक्कत नहीं।
तो सर सबसे पहला काम ज़िम्मेदारी के तौर पे अगर आप एक कॉमन आदमी को समझाएँ, आपकी ज़िम्मेदारी क्या थी सर? सबसे पहला काम आपने रेलवे में करना शुरू किया।
देखिए, जो असिस्टेंट इंजीनियर की जो पोस्ट होती है जिस पे हमारा सबसे पहले आदमी लगता है, तो असिस्टेंट इंजीनियर जो रेलवे के अंदर लगता है तो उसका क्योंकि सबसे जो अहम काम होता है वो होता है ट्रैक के ऊपर, क्योंकि ओपन लाइन पोस्टिंग जिसको बोलते हैं, रेलवे के अंदर दो मेजर विभाग होते हैं, एक कंस्ट्रक्शन जो नई एसेट्स क्रिएट करता है और एक ओपन लाइन ट्रैक जिस पर ट्रेन चल रही हैं उनका रख रखाव करता है।
जी। हम्म। जी। हम्म। मेंटेनेंस। जी।
तो ए एन ओपन लाइन का काम सबसे पहले ट्रैक को देखना होता है।
हम्म।
तो वहाँ पर डिरेलमेंट्स बहुत होते थे, मतलब डिरेलमेंट्स इतने होते थे कि जो इंजन का ड्राइवर है वो जब उस सेक्शन में घुसता था तो पूजा करते हुए घुसता था कि ट्रेन जो है पटरी के ऊपर ही निकल जाए, खेत में ना पहुँचे।
अच्छा। हम्म। <laughs> पहुँच जाए। हाँ, हाँ।
तो वो वाला हाल था। फिर एक घाट सेक्शन हुआ करता था Chunar चोपन लाइन, तो वहाँ पे भी आए दिन डेरेलमेंट होते रहते थे।
हम्म।
और कुछ कुछ ऐसे डेरेलमेंट थे तो हर मंथली एनिवर्सरी पे, मतलब ईयरली एनिवर्सरी पे कि छब्बीस जुलाई को हुआ है तो पच्चीस जुलाई को होगा, तो उस तरह से वो एनिवर्सरी पे हुआ करते थे।
<laughs> जी, जी, हाँ।
तो मैं भी उस एक तरह की एनिवर्सरी के लिए तैयार था कि भाई अब इस वाली आज तो रात को डिरेलमेंट होगा, तो अपने ड्राइवर को, ट्रॉलीमैन को, सबको बुला के मैंने रात को वहीं पर सुलाया था कि भाई आज रात को तो अपने को चलना पड़ेगा।
है। तारीख आ रही, जी। हाँ, हाँ। जी, जी, जी। तो इसमें आपकी आपकी ड्यूटी किस तरह रहती थी सर? सुबह आप लोग निकल जाते थे, कितनी दूर तक की लाइन को आपको मॉनिटर करना पड़ता था, क्या किस तरह का काम रहता था सर?
ऐसा है उसमें, क्योंकि मेरा जो सेक्शन है एक तो मेन लाइन जिसको बोलते हैं Chunar चोपन वाला, सॉरी Chunar चोपन वो ब्रांच लाइन थी, बट वो भी था branch line in the sense कि वो आगे ईस्टर्न रेलवे में रॉबर्ट्सगंज के आगे वो चोपन और उसके आगे है ना डाल्टनगंज वगैरह मिलती थी।
जी। जी। जी।
तो बट इलाहाबाद जो सेक्शन जो राजधानी रूट है उसके हिसाब से उसको ब्रांच लाइन बोला जाता था।
अच्छा।
तो वो घाट सेक्शन था, तो वो वो लाइन करीब सौ किलोमीटर थी मेरे पास।
हाँ। जी।
और एक जो डबल लाइन जो राजधानी रूट वाला है तो वो लाइन करीब है ना चालीस पचास किलोमीटर के करीब वो हमारे पास सेक्शन था।
जी। जी।
तो जो ए एन ओपन लाइन जो ड्यूटी होती है उसमें कोई ड्यूटी आवर्स नहीं होते हैं, कभी भी जाना पड़ सकता है।
हम्म। कभी भी जाना पड़ सकता है।
और कभी सायरन बोला तो आपको तुरंत भागना है, क्योंकि सायरन जो है जब कभी डिरेलमेंट हो जाता है तो मालगाड़ी का हुआ या सवारी गाड़ी का हुआ तो उसके हिसाब से उसकी सायरन की वो होती है कि कितने हूटर्स बजे, तो उससे आपको पता लग जाता है मेन लाइन है, इन्वॉल्व है, कौन सी है, तो उसके हिसाब से फिर आपको तुरंत अपना कंट्रोल से आप पोजीशन लेते हो कहाँ क्या हुआ, और फिर आप उसके बाद भागते हो वहाँ पे।
जी। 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 अच्छा। अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ, हाँ। जी।
बाकी आपको मेंटेनेंस करनी है
ये वो सर मैंने कई बारी ट्रेन में सफ़र करते हुए देखा है कि कई जगह पे वो एक एक गाड़ी होती है जिसमें तीन चार लोग बैठे होते हैं, वही गाड़ी उसी गाड़ी में आप लोग भी
उसको ऐसा दो तरह की गाड़ी होती है, उसको ट्रॉली बोलते हैं।
जी। ट्रॉली।
तो एक होता पुश ट्रॉली, तो जिसको है ना चार ट्रॉली मैन पुश करते हैं और वो आप कहीं पे भी उतार सकते हो उसको।
हम्म। हम्म, और पहुंचाते हैं वहाँ तक।
तो एक ट्रॉली रेफ्यूज भी होता होगा, आपने कभी देखा हो ट्रेन जा रही है तो वो जो है नॉर्मल जो आपका सेस है वो थोड़ा नीचे है और कुछ बैलेंस और मिट्टी डाल के एक जगह बनाई जाती है जहाँ पे वो ट्रैक के लगभग बराबर होता है, तो ट्रॉली को उठा के आप साइड में रख लेते।
अच्छा। हाँ। सर ये कई ब्रिजेस पे भी जो होता है एक ब, मैं कई बार सोचा कि सर ये क्यों बनाते हैं, वहाँ कौन खड़ा ट्रॉली रेफ्यूज, अच्छा।
ब्रिजेस के ऊपर भी ट्रॉली रेफ्यूज होता है, ट्रॉली रेफ्यूज बोलते हैं उसको, क्योंकि आप इंस्पेक्शन करने जा रहे हैं, आप जो है जो हमारा की मैन होता है, मेट होता है, ठीक है, तो वो सब पी डब्ल्यू आई होता है।
जी। हम्म।
आप पैदल चलते हुए इंस्पेक्शन कर रहे हैं, अब ट्रेन अगर आएगी तो आप कहाँ जाएंगे, तो वो ट्रॉली रेफ्यूज में आप है ना साइड में आ जाते हैं और ट्रेन पास कर जाती है।
जी। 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 जी, कमाल सर। तो यहाँ से जहाँ पे आपका काम रेलवे ट्रैक का इंस्पेक्शन करना होता था से लेके आपने अपने करियर में काफ़ी कुछ अचीव किया और आप आए Gandhinagar station की तरफ। अब सर टॉपिक में चलते हैं।
Gandhinagar railway station से आपका पहला इंटरेक्शन कब था, क्या था और कैसा था?
Indian railway station development corporation में आ, मेरी पोस्टिंग हुई नवंबर 2015 में।
जी। जी जी।
और नवंबर 2015 station development corporation.
Indian railway station develop, ये एक नई कंपनी बनाई गई या?
ये हाँ ये एक नई कंपनी मिनिस्ट्री ऑफ़ रेलवेज़ ने बनाई थी।
हम्म। जी।
क्योंकि एक रेलवे एक्ट में अमेंडमेंट किया था 2005 के अंदर जिसके तहत जो रेलवे की ज़मीन को कमर्शियली कैसे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं तो वो एक प्रावधान किया गया था।
जी। हम्म। ताकि ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि रेलवे का मुनाफा बढ़े।
नॉन फेयर रेवेन्यू जो है आप जनरेट कर सकें, क्योंकि रेलवे के पास सरप्लस ज़मीन थी, लेकिन एक्ट के हिसाब से आपको अलाउड नहीं था कि आप उसको लैंड को डेवलप कर पाएँ कमर्शियल।
जी। जी। तो ये रिफॉर्म हो गया।
तो ये उन्होंने एक रेलवे एक्ट में
हाँ। बस हाँ।
2005 में अमेंडमेंट करके पार्लियामेंट में ये एक rail land development authority एक क्रिएट कर दी।
जी जी।
और रेलवे की पावर्स के अंदर जो सेक्शन 11 के अंदर जो पावर्स थी, उस पावर्स के अंदर ये चीज़ और डाल दी, developing any railway land for commercial use, और रेलवे लैंड की डेफिनेशन को भी थोड़ा सा चेंज कर दिया।
हम्म। ठीक है। जी।
तो ये सब काम करके तो इससे हुआ कि आप रेलवे लैंड को डेवलप कर सकते हैं।
जी।
तो रेल लैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी के पास पूरी इंडियन रेलवे की लैंड को भी डेवलप करना था, कॉलोनीज को भी डेवलप करना था और स्टेशन को भी डेवलप करना था।
जी। जी।
तो बाद में मुकुल त्रिवेदी साहब थे, उनके समय में ये हुआ कि नहीं 2012 में ये सोचा गया कि एक फोकस्ड ऑर्गेनाइजेशन चाहिए, क्योंकि स्टेशन डेवलपमेंट एक बहुत स्पेशलाइज्ड काम है।
हम्म। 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 Correct।
Rail land development authority और इरकॉन, क्योंकि इरकॉन एक कंस्ट्रक्शन कंपनी है, तो आरएलडीए और इरकॉन को दोनों को मिला के उन्होंने एक जो है 5149 की एक एसपीवी क्रिएट की, Indian railway station development corporation, और इनको पांच स्टेशन दिए शुरू के अंदर कि आप इन स्टेशन को पूरा प्लान बनाएं, सबसे अप्रूव कराएं और डेवलप करें।
हम्म। करेक्ट। हम्म। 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 हम्म।
तो दो तो ये पांच स्टेशन थे।
कौन से थे सर ये पांच स्टेशन?
एक था हबीबगंज, जो आज की डेट में रानी कमलापति कहलाता है।
ठीक है। जी।
दूसरे स्टेशन दिए गए थे बिजवासन, आनंद विहार, पूना के अंदर एक स्टेशन और था, अभी नाम मेरे दिमाग से एकदम निकल रहा है, और चंडीगढ़।
हाँ। हाँ। ठीक है सर। हाँ।
तो ये पांच स्टेशन जो है शुरू के अंदर इनको दिया गया।
चंडीगढ़। ठीक है।
शिवाजी नगर पूना में हुआ करता था।
जी जी जी।
तो ये पांच स्टेशन को आपको पूरा इंटरेस्ट किया गया कि आप इनका डेवलपमेंट प्लान बनाएं, सारी लोकल अथॉरिटीज़ वगैरह से सबसे अप्रूवल कराएं और फिर इनको आप है ना पीपीपी पे बिड आउट करें।
हाँ। जी। तो ये एग्जीक्यूट हुए पांच स्टेशन?
सो ये पाँच, जब मैं 2015 में आया तो तब तक आ, सिर्फ हबीबगंज का रिक्वेस्ट फॉर क्वालिफिकेशन एक स्टेज वहाँ तक बस ये पहुँचा था।
जी। हम्म।
बाकी के प्लान्स जो हैं बन गए थे, लोकल अथॉरिटीज़ के साथ डिफरेंट डिफरेंट स्टेजेस ऑफ उसमें थे डिस्कशन में, अप्रूवल में।
हम्म। डिस्कशन। जी।
सो वहाँ तक आ, ये चीज़ पहुँची थी। गांधीनगर का जो प्रोजेक्ट है ये उस वक्त रेल लैंड डेवलपमेंट अथॉरिटी वो इसको है ना डेवलप कर रही थी।
हम्म।
तो गांधीनगर के प्रोजेक्ट पे आई थिंक ये जो है विजन हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर का, जब से वो सीएम गुजरात थे तब से उनका एक विजन था कि रेलवे स्टेशन के ऊपर एक तीन सौ से चार सौ कमरे का होटल होना चाहिए।
जी। जी। फाइव। ठीक बात है।
तो नवंबर 2014 में उन्होंने चेयरमैन रेलवे बोर्ड को बुला के और बाकायदा एक ड्राइंग बना के उन्होंने बताया कि मुझे इस तरह से 300 से 400 कमरे का एक होटल चाहिए, कोई मॉल नहीं चाहिए, ट्रैक के ऊपर चाहिए,
ये स्वयं प्रधानमंत्री जी ने ड्राइंग बना के बताया।
ड्राइंग बना के।
कमाल सर हाँ। तो ये प्रधानमंत्री जी का ड्रीम प्रोजेक्ट है।
तो ये उनका विजन था।
जी।
तो आई थिंक वो बहुत विजनरी हैं और जो उन्होंने महात्मा मंदिर जो वहाँ पर बनाया, जो एक उस वक्त का सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर, तो सबसे बड़ा कन्वेंशन सेंटर जो महात्मा मंदिर है, तो वो उन्होंने एज सीएम गुजरात बनाया था और वो भी एक रिकॉर्ड टाइम के अंदर बना था और मतलब बहुत फास्टर कंस्ट्रक्शन, उसमें प्री कास्ट और ये सारी सब जितनी चीज़ें हैं वो यूज़ हुई थी।
जी। जी हम्म। हम्म। ठीक है। जी जी।
तो वो भी एक पूरा एक सेंट्रल विस्टा कॉन्सेप्ट के ऊपर उन्होंने पूरा बनाया था। तो एक तरफ विधानसभा है, फिर स्वर्णिम पार्क है और फिर उसके बाद महात्मा मंदिर है।
हम्म। हम्म।
तो महात्मा मंदिर जब वो बना रहे थे तब से उनका एक ये विजन था कि हमें railway station पे एक बनाना है, होटल बनाना है।
Five star hotel बनाना है। अच्छा होटल बनाना
उन्होंने वर्ड उस वक्त कोई ऐसा नहीं बोला था कि तो अब गांधीनगर में, पूरे गांधीनगर कैपिटल में, जबकि कैपिटल बसे हुए इतने साल हो गए, कोई फाइव स्टार होटल नहीं।
जी। हम्म। एक भी नहीं है?
जब तक ये आया तब तक कोई भी नहीं था। एक फॉर्च्यून करके
क्योंकि टूरिज्म या ज़्यादा लोग आते नहीं थे वहाँ पे जबकि इतने
नहीं आते थे हर आदमी, क्योंकि ये ना थोड़ा सा चाहता है कि भाई शाम को काम खत्म होने के बाद थोड़ा सा जो है कहीं पर शहर में घूम पाएँ कुछ, तो अहमदाबाद के अंदर लोग रुकते थे और अहमदाबाद से अप डाउन करते थे।
अच्छा ठीक है।
तो महात्मा मंदिर एक बहुत बड़ा कन्वेंशन सेंटर था। तो इवन यहाँ पे भी जब वो वाइब्रेंट गुजरात, क्योंकि पीएम साहब ने सीएम चालू किया था ये कॉन्सेप्ट भी, तो महात्मा मंदिर में ये बड़ा कन्वेंशन होता था, तीन दिन का प्रोग्राम होता था, तो उसमें सारे जो है होटल्स पूरे अहमदाबाद के पूरे बुक हो जाते थे और लोग वहाँ से अप डाउन करते थे।
हम्म। हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आई थिंक उनका विजन था कि कोई भी कन्वेंशन के साथ एक होटल होना बहुत ज़रूरी होता है, तो कन्वेंशन सेंटर और होटल दोनों साथ साथ चलते हैं।
हम्म। होना चाहिए ठीक।
तो शायद उनका इसको सोच के एक ये था।
यहाँ से विजन की शायद जन्म।
और उनका मुझे लगता है दूसरा जो विजन था कि वो ट्रैक के ऊपर, स्टेशन के ऊपर ही क्यों चाहते थे, क्योंकि ज़मीन की तो कोई ऐसी कमी नहीं थी।
जी। जी।
उनका एक विजन था कि डेमोन्स्ट्रेशन प्रोजेक्ट, क्योंकि दुनिया के अंदर अगर आप ट्रैक के ऊपर होटल देखें तो दुनिया में आई थिंक दूसरा या तीसरा प्रोजेक्ट ऐसा होगा जो ट्रैक के ऊपर बना हुआ है।
जी। हाँ। ठीक बात है।
सो,
और बाकी दो कौन से होंगे सर आपको अंदाज़ा है?
एक मैंने देखा है बार्सिलोना में है, एक इधर कुआलालंपुर में मैंने देखा है।
जी।
सो, बहुत कम है और वो एग्जैक्टली मतलब ट्रैक जो रनिंग ट्रैक मेन ट्रैक है उस ट्रैक के ऊपर हो, उस तरह का जो है वो ना बार्सिलोना वाला है ना ये वाला है।
करेक्ट। जी। यही है सिर्फ गांधीनगर का ही है सर।
हाँ, जो जो मेरी नॉलेज है।
ठीक तो अब आप अब आपको तो आप बता रहे थे फिर आप ये railway station development अथॉरिटी में आ गए।
तो ये जो है दिसंबर 2015 में गुजरात में मीटिंग हुई और उन्होंने कहा कि जी अब इस प्रोजेक्ट को कौन देखेगा।
जी। हम्म। सर गांधीनगर ही क्यों?
गांधीनगर का प्रोजेक्ट क्योंकि ऐसा है, वो, आ, जो है विजन तो दे दिया रेलवे को, लेकिन 2014 से 15 तक अभी एक साल के अंदर कुछ बहुत ज़्यादा प्रगति उस पर हो नहीं पाई थी।
जी।
और फिर उसकी फिर रिव्यू मीटिंग चालू होनी शुरू हुई कि इसको अब जल्दी करना है।
जी। जी।
और वाइब्रेंट गुजरात जो है वो 2017 वाला वो आने वाला था।
जी। ठीक बात।
तो ये था कि ना वाइब्रेंट गुजरात के दौरान इसका पत्थर रखा जाएगा, इस तरह की एक सोच होगी, लेकिन हमें उस वक्त तक बताई नहीं गई।
ठीक।
तो अब दिसंबर जब 2015 में मीटिंग हुई तो जो रेलवे के मेंबर थे जो उस वक्त मीटिंग में थे चीफ सेक्रेटरी के साथ, तो उनसे पूछा गया कि भाई आपकी तरफ से कौन कोऑर्डिनेट करेगा।
हम्म। हम्म।
तो तब तक ये project Indian railway station development corporation के पास नहीं था। उन्होंने सीधी उंगली उठाई कि जी mister Sanjeev Lohia will be the nodal person, ठीक है।
अच्छा। हाँ हाँ।
और प्रोजेक्ट जो है हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटी में आ गया।
ठीक है।
जब ये प्रोजेक्ट हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी में आया तब तक इस प्रोजेक्ट का जो कॉन्सेप्ट था कि ये सब पीपीपी पे करना है और 300 कमरे का होटल बनाया गया है।
हाँ। सर प्लीज़ पीपीपी समझा दें एक बार।
पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, कि सरकार का जो पैसा है वो नहीं लगे या कम से कम लगे, अगर viability का फंडिंग है तो उतना लगे, और या अदरवाइज पूरा प्राइवेट सेक्टर डिज़ाइन करेगा, प्राइवेट सेक्टर ही पैसा लगाएगा और प्राइवेट सेक्टर ही चलाएगा, वही कमाएगा।
अच्छा हाँ। हाँ ठीक है। जी। और कमाएगा भी वही।
जैसे आपने देखा होगा हाईवे है ना, कुछ कुछ पीपीपी पे बने हैं जो जो टोल ऑपरेट ट्रांसफ़र इस तरह के मॉडल पर होते हैं।
करेक्ट। जी जी।
तो कुछ कुछ पीपीपी पे प्रोजेक्ट्स हुए हैं, जैसे एक हबीबगंज का जो स्टेशन जो हमने किया, तो वो भी पूरे कंट्री का पहला स्टेशन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है जो पूरा का पूरा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे हुआ।
जी। ठीक है।
तो इस प्रोजेक्ट को पीपीपी पे करने के ही था, लेकिन वहाँ इस होटल पे कौन आके रुकेगा ये, क्योंकि वहाँ पे अभी कोई क्लाइंटेल ही ऐसी नहीं थी कि चलेगा कैसे, इसमें कोई आके रुकेगा भी नहीं रुकेगा, कैसे पहुँचेगा, क्या करेगा, क्योंकि ट्रैक के ऊपर होटल कंसीव करना, वहाँ तक लोगों को पहुँचाना, क्योंकि इसकी अप्रोच जो स्टेशन की थी वो सब बड़ी ऐसी थी कि जिससे आप कैसे उसको होटल पे लेके जाएंगे।
हम्म। हम्म। हाँ। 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 मतलब बहुत ही जैसे हम कई इंडियन सिटीज़ की है बहुत ही क्लटर्ड और बहुत ही
नहीं, क्लटर तो नहीं कहूँगा, क्योंकि गांधी नगर जो स्टेशन है वहाँ पर फुटफॉल 427, ठीक है, पूरे दिन का, तो बहुत बड़ा कोई फुटफॉल नहीं है, तो वहाँ पर ऐसा ओनली बस बस उस वक्त उस वक्त का जो था।
जी। हम्म। चार सौ सत्ताईस सिर्फ साढ़े चार सौ लोग आते हैं मतलब मैं एक दिन में फुटफॉल। हाँ हाँ।
तो मेजर स्टेशन अहमदाबाद है, तो सारा मेन ट्रैफिक अहमदाबाद का, और अहमदाबाद से जो गांधीनगर ट्रेन आती तो घंटा लगभग लग जाता है, तो वो सिंगल लाइन भी है।
हम्म।
तो उस तरह से जो है गांधीनगर एक मेजर स्टेशन की तरह से नहीं, कैपिटल ज़रूर है बट रेलवे का मेजर स्टेशन नहीं है।
जी। जी।
तो ये था कि
ये तब की आप बात बता रहे हैं जब आपने इस प्रोजेक्ट को टेक ओवर कर लिया तब तक साढ़े चार सौ सत्ताईस ही उसकी एवरेज फुटफॉल है।
वही फुटफॉल है।
और एक दो कितनी ट्रेनें आती होंगी सर वहाँ पे दिन भर की?
ट्रेनें जो है वो एक मतलब दो ट्रेनें, पैसेंजर ट्रेनें आप कहो, और जो एम ई एम यू जो होता है मेमो, हाँ स्टेशन भव्य बनाया हुआ था, लेकिन पैसेंजर नंबर काफ़ी कम थे, क्योंकि जो पैसेंजर हैं वो काफ़ी सारे उसी के लिए आते थे जो सेक्रेटरीट जिनको आना होता
इतना छोटा स्टेशन था गांधीनगर। हाँ। जी। ठीक है। I am sure तो वहाँ पे जो खाने-पीने के स्टॉल्स होंगे वो भी कम होंगे, सब कुछ हो थे ही नहीं।
थे ही ना। ऐसा ना, जब पैसेंजर ही नहीं है तो कोई स्टॉल बना के क्या करेगा?
ठीक बात है। जी।
तो इसलिए जो है पैसेंजर आए, वो सबके सब ऑफिस जाने वाले होते थे या ऑफिस से है ना वापस जाने वाले होते थे, तो, तो मेनली उस तरह के पैसेंजर्स थे।
जी।
तो ये उस वक्त फिर इसको जब कंसीव करना था कि कैसे इसको बनाएंगे, क्या करेंगे, तो वो एक बहुत बड़ा काम था, क्योंकि जो स्टेशन है, को, कोई भी एक railway station होता है वो नदी नाले की तरह से होता है, वो वो शहर को डिवाइड कर देता है।
हुँ। जी। करेक्ट।
तो जो दूसरी तरफ की रोड थी तो उसको एक रोड को क रोड बोलते थे, खा रोड, तो क और ख रोड के बीच में कोई कनेक्शन नहीं था।
हुँ। हाँ।
तो एक लेवल क्रॉसिंग था, लेवल क्रॉसिंग के थ्रू जाते थे। अब लेवल क्रॉसिंग का ट्रेन आ रही है, क्योंकि गुड्स ट्रेन वगैरह चलती है इसके ऊपर, तो अगर ट्रेन आ रही है तो अब आप खड़े हो गए, अगर आप खड़े हैं और ट्रेन आने में पंद्रह बीस मिनट का समय, तो आप पंद्रह बीस मिनट तक खड़े हैं।
ठीक है। हाँ। हाँ।
तो जिसको कहते हैं ना थ्रू कनेक्टिविटी, तो ये एक बहुत बड़ा बॉटलनेक हो जाता है।
करेक्ट। जी।
तो अब होटल अगर बनाएंगे और होटल से लोगों को महात्मा मंदिर पहुंचाना है तो आपकी कनेक्टिविटी अच्छी होनी चाहिए। तो अब उसको होटल की एंट्री एग्जिट किस तरफ से बनाएं, मेजर जगह जो थी वो दूसरी तरफ थी, जो जिस तरफ है ना महात्मा मंदिर है उस तरफ कम थी।
जी। जी।
और महात्मा मंदिर और railway station के बीच में एक डांडी कुटीर करके है ना सॉल्ट माउंट, जो महात्मा गांधी के ऊपर एक काफ़ी मॉडर्न एक म्यूजियम बना हुआ है, तो which is a good tourist place.
जी। ठीक बात है। हाँ।
तो उनको सबको इंटीग्रेट करते हुए इनको कंसीव करना था, तो एक वो बहुत बड़ा चैलेंज था।
हुँ। हुँ।
तो वो जब हमको ये प्रोजेक्ट मिला तब उसको सारा का सारा कंसीव करना था।
हुँ। तो सर प्रोजेक्ट अब इसको यहाँ से लेके चलते हैं कि अब प्रोजेक्ट मिल गया आपको। अब काम शुरुआत क्या किया आप लोगों ने सबसे पहले? प्रोजेक्ट रिपोर्ट थी आप लोग के पास इसके पहले से ही?
प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो थी वो हमारी थी पीपीपी के हिसाब से कि तो एक मैं ये कहूँगा कि स्टेशन के थोड़ा डिटेल था, होटल के बारे में एक बिजनेस प्लान था कि प्लान ये किया गया कि तीस कमरे फाइव स्टार के बना लेंगे, एक सौ बीस कमरे थ्री स्टार के बना लेंगे और बाकी डेढ़ सौ जो है वो बजट होटल बना लेंगे, क्योंकि तीन सौ से चार सौ बोला है तो लोअर नंबर तीन सौ का है, तो तीन सौ तो बनाने ही बनाने हैं।
ठीक है। हुँ। हुँ। जी। हुँ।
और उस वक्त ये थिंकिंग थी कि स्टेट गवर्नमेंट जो है हमें गारंटी दे दे कि डेढ़ सौ कमरे तो आप कम से कम फुल रखोगे।
ठीक है। हाँ।
तो जब ये प्रोजेक्ट हमें दिया गया तो उस वक्त है ना ये एक थिंकिंग थी। पीपीपी पे हमने कोशिश की, क्योंकि उस वक्त यही था कि पीपीपी करना है।
हुँ।
पीपीपी पे जो जितनी टर्म्स एंड कंडीशन हैं कि आप उसमें उसका रेट भी अभी से फिक्स करोगे रूम का और ये सब चीज़ें, तो ये तो बड़ा डायनेमिक होता है।
हुँ। ठीक है।
तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के साथ काफ़ी डिस्कशन करके अगस्त में 2016 में ये डिसीजन निकला कि पीपीपी वाला पॉसिबल नहीं है कि आप इतने सारे रेस्ट्रिक्शन के साथ होटल नहीं चला सकते।
हाँ। पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। हुँ। ठीक है।
तो फिर ये हुआ कि हम अपना पैसा लगा के इसको बनाएंगे, तो ईपीसी पे जो है ये कन्वर्ट हुआ।
ठीक है। Full form sir?
Engineering procurement and consultancy कि हम अपना पैसा लगाएँगे, डिज़ाइन विज़ाइन जो है वो हम कॉन्ट्रैक्टर को बोलेंगे कि आप अपना खुद का डिज़ाइन दीजिए।
ठीक है। हाँ।
एक तो होता है कि मैं खुद पूरा डिज़ाइन दे दूँ, आइटम रेट कॉन्ट्रैक्ट पे कर लूँ, या मैं होता है कि ईपीसी पे कर लूँ कि आपको मैंने बता दिया बेसिक मेरे को आउटकम क्या चाहिए, उसके हिसाब से अब आप मेरे को वर्किंग ड्राइंग्स और गुड फॉर कंस्ट्रक्शन ड्राइंग्स बना के दे।
जी। बता दें। ठीक है।
तो वो जो है उस पर बनाने का डिसीजन हुआ।
तो पहले आपका जब ये प्रोजेक्ट आने के बाद आप लोग का थोड़ा समय इसमें गया कि आप पीपीपी को फिगर आउट करते रहे, वो नहीं हुआ।
तो पीपीपी को फिगर आउट करते रहे। फिर दूसरा ये हुआ कि इस होटल को बना तो लेंगे, चलेगा कैसे?
फिर ईपीसी पे आप आ गए।
मैं कह रहा हूँ ईपीसी भी बात की चीज़ है, अगर होटल बन गया चाहे पीपीपी हो चाहे ईपीसी हो, चलेगा कैसे?
हाँ। हाँ। लॉस मेकिंग प्रोजेक्ट तो बनाना नहीं था।
लॉस मेकिंग ही था हंड्रेड परसेंट, जो रिपोर्ट थी उसके हिसाब से हंड्रेड परसेंट लॉस मेकिंग था।
हाँ हाँ। हाँ।
तो महात्मा मंदिर वो भी लॉस मेकिंग था, वो नौ करोड़ का सालाना लॉस कमाता था।
हाँ। करेक्ट हाँ।
लेकिन सरकार का एक आइकॉनिक प्रोजेक्ट था और सरकार हमेशा एक लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोचती है, तो थोड़े समय के लिए लॉस वगैरह बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन सरकार मार्केटिंग एजेंसी नहीं हो सकती।
एब्सोल्युटली हाँ। हम्म। जी।
सो जब आईआरएसडीसी के पास आया, हमने कहा कि दोनों स्ट्रेंथ को किसी तरह से जोड़ा जाए तब ये एक प्लस एक मिलके ग्यारह होगा।
हम्म।
तो हमने कहा कि आपका जो महात्मा मंदिर है ये अकेले ये भी नहीं चल पा रहा और अकेले होटल भी नहीं चल पाएगा।
हम्म।
होटल और इसको अगर हम जोड़ दें और एक आपके पास हेलीपैड एग्जीबिशन ग्राउंड भी है, तो हम हेलीपैड एग्जीबिशन ग्राउंड, होटल ये स्टेट गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करे।
हेलीपैड एग्जीबिशन ग्राउंड क्या है सर एग्जैक्टली?
वो जिस तरह से आपका प्रगति मैदान, तो उसी तरह से काफ़ी बड़ा एग्जीबिशन ग्राउंड, क्योंकि जब वो महात्मा मंदिर में कन्वेंशन वाइब्रेंट गुजरात या इस तरह के बड़े कोई भी है ना एग्जीबिशंस वगैरह होते थे, तो वो मेजर पार्ट ऑफ एग्जीबिशन जो है वो हेलीपैड एग्जीबिशन ग्राउंड में होता था।
जी अच्छा ठीक है। हाँ।
उसमें सारी फर्म्स वगैरह सब कुछ आके अपना वो मतलब महात्मा मंदिर के अंदर भी एग्जीबिशन हॉल्स हैं, लेकिन वो बाहर का एरिया भी यूज़ करता।
करेक्ट बाहर का एरिया भी यूज़ करते थे वो लोग। जी ठीक
तो ये हुआ कि ये दो एसेट्स स्टेट गवर्नमेंट कंट्रीब्यूट करेगा और स्टेशन और उसके ऊपर जो होटल बनेगा वो एसेट रेलवे कंट्रीब्यूट करेगा।
हम्म। जी। ठीक है।
तो पहले हुआ कि हाँ, जैसे पीपीपी पे करना था कि स्टेट गवर्नमेंट उसको लीज पे दे दे रेलवे को, बट स्टेट गवर्नमेंट जो है वो उसको बड़ा ये डर था कि महात्मा मंदिर यहाँ पे तो हमारा स्वेरिंग एंड सेरेमनी भी होता है, सब कुछ चीज़ें होती है, तो ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट, हम रेलवे को कैसे कंट्रोल दे दें।
जी हम्म। हम्म।
तो फिर इसको उनके साथ डिस्कशन करके एक हमने रास्ता ये निकाला कि हमारे मतलब दोनों के कंसर्न टेबल पे थे कि railway station का कंट्रोल स्टेट गवर्नमेंट को नहीं दे सकती थी रेलवे, और महात्मा मंदिर का कंट्रोल वो रेलवे को नहीं दे सकते थे पूरा।
जी। ये एक टसल चल रही है कि अब रेलवे स्टेट गवर्नमेंट को अपना स्टेशन नहीं दे सकती, ये महात्मा मंदिर आपको नहीं दे सकते।
तो हमने एक निकाला कि आप 74 परसेंट इक्विटी रखो, रेलवे 26 परसेंट, आईआरएसडीसी जो है 26 परसेंट इक्विटी रखेगा, एमडी आपका होगा स्टेट गवर्नमेंट का, चेयरमैन भी आपका होगा और जॉइंट एमडी जो है यहाँ से होगा, ताकि हम स्टेशन का जो मैनेजमेंट वाली जो चीज़ है वो कर सकें और बाकी जो डायरेक्टर्स वगैरह हैं उनकी सब नॉमिनी डायरेक्टर्स को उस तरह से।
हाँ। जी। हाँ। ठीक है। हाँ हाँ। हाँ।
और जो महात्मा मंदिर आप लीज पे मत दीजिए, क्योंकि लीज पे दोगे तो कल को ये होगा कि आपने महात्मा मंदिर बेच दिया, तो लाइसेंस पे आप उसको दीजिए।
हम्म। ठीक है। ठीक है।
तो लाइसेंस पे जो है एक फिर कंपनी बनाई Garud, Gandhinagar railway and urban development corporation.
Nice हाँ।
तो काफ़ी सोच समझ के इसका नाम भी रखा गया कि छोटा नाम होना चाहिए, एक्रोनिम होना चाहिए, क्या सिग्निफाई करता है गरुड़, ठीक है।
जी हाँ। हाँ। कमाल हाँ।
तो हमने जो है कंपनी बनाई, कंपनी में स्टेट गवर्नमेंट ने सेवेंटी फोर परसेंट और Twenty six percent I R S D C ने इस तरह से इक्विटी की।
हम्म। हम्म।
उन लाइसेंस पे जो महात्मा मंदिर और हेलीपैड एग्जीबिशन ग्राउंड उसको I R S sorry Garud को दिया गया, और इधर से स्टेशन और होटल।
जी। जी। जी।
और इसका फिर जो हमको पीपीपी पे अभी तक हम जो सोच रहे थे और ईपीसी पर हुआ कि
जी। अब जो भी काम पेपर पे सॉल्व होने थे वो सारे हो चुके हैं।
अभी पेपर पे कुछ नहीं हुआ, ठीक है। अभी सिर्फ डीपीआर जो थी वो क्योंकि स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों है, तो दोनों जगह डीपीआर सैंक्शन होनी है, तो अब आप तुरंत है ना उसको डीपीआर सैंक्शन में लगे हुए थे।
जी। जी।
अभी डीपीआर जो भी बनी हुई है कॉस्ट एस्टिमेट तो पर की के हिसाब से होता है होटल के अंदर, कि अगर आपका बजट होटल है तो आप है ना पंद्रह लाख रुपए पर की पकड़ लेते हो, आपका थ्री स्टार होटल है तो एक रेट पकड़ लेते हो, फाइव स्टार होटल है तो उसमें है ना बिजनेस वाला है या लग्जरी है तो उसके हिसाब से आप है ना पर
हाँ। सॉरी सर एक बार मुझे पर की समझाइए कि उनका बिज़नेस मॉडल पर की पे डिपेंड करता है।
पर की का मतलब है एक रूम, एक रूम को एक की बोलते हैं।
एक रूम। करें जी।
रूम का एक कुछ साइज होता है, स्टैंडर्ड होता है कि भाई लगभग इतना मिनिमम होगा, बाकी बड़ा तो हो भी सकता नहीं।
जी। नहीं तो पंद्रह लाख रुपए सालाना आप कह रहे हैं कि इतनी कमाई होगी इसकी?
नहीं नहीं, पंद्रह लाख रुपए पर की का मतलब कंस्ट्रक्शन कॉस्ट, तो उसके बेसिस के ऊपर एस्टिमेट बना हुआ था।
अच्छा कंस्ट्रक्शन कॉस्ट अच्छा। तो लगभग क्या रहता है सर एक एक थ्री स्टार के रूम का एक फाइव स्टार के रूम का?
थ्री स्टार जैसे मैंने बताया बजट होटल लगभग आप पंद्रह लाख पकड़ लेते हो, थ्री स्टार करीब पच्चीस तीस लाख रुपए है ना, चालीस लाख पकड़ लेते हो, फाइव स्टार पचहत्तर लाख से लेकर सवा करोड़ डेढ़ करोड़ कुछ भी पहुँच सकते हो एक रूम का कॉस्ट, ठीक है।
ठीक है। एक रूम का कॉस्ट है। नहीं हाँ।
क्योंकि ये रूम के ऊपर बहुत सारा कॉमन एरिया और ये सब चीज़ें आती हैं, तो इसलिए ऐसा नहीं कि वो सारा पैसा एक रूम में लगता है, लेकिन क्योंकि अल्टीमेटली आपका बेचने वाली जो कमोडिटी है वो रूम है, सब देनी है आपको, तो आपकी बेचने वाली कमोडिटी रूम है, तो इसलिए पर की कॉस्ट ये इंडस्ट्री स्टैंडर्ड है।
करेक्ट समझ गया सर। समझ गया मैं जी। फाइव स्टार की फैसिलिटीज़ भी तो आपको देनी है। वाह ठीक सर। गॉट इट जी।
तो ये डिसाइड हुआ कि आपको नौ जनवरी 2017 को फाउंडेशन स्टोन रखना है और ग्लोबल ईपीसी टेंडर करना है।
हम्म। अच्छा।
अब उस वक्त ना तो हमें फ्रेंकली स्पीकिंग ईपीसी का ई पता था और फाइव स्टार होटल का एच पता था, ठीक है, और टेंडर करना है।
हाँ। हाँ।
अब चार अक्टूबर तो हमने बैक कैलकुलेशन किया सारा, तो ये हुआ कि चौदह अक्टूबर को अगर टेंडर नोटिस नहीं निकाला तो ये टेंडर अवार्ड ही नहीं हो सकता, क्योंकि आपको है ना कम से कम छः वीक का तो टाइम देना पड़ेगा, एक आध वीक का दो वीक का कोई एक्सटेंशन में आ सकता है, दस पंद्रह दिन आपको फाइनल करने में लगेंगे, तो दिसंबर में अगर नहीं फाइनल होगा तो आप जनवरी में कैसे पत्थर रखवाएंगे। तो उस वक्त even at the highest in railways also everybody was convince कि हो नहीं पाएगा, कोशिश करते रहो।
हाँ। नहीं होगा। हाँ
तो चेयरमैन रेलवे बोर्ड के कि हो जाए तो बताना।
हम्म।
हमने टेंडर फ्लोट कर दिया, नोटिस तो फ्लोट कर दिया, लेकिन अभी हमारा टेंडर डॉक्यूमेंट नहीं बना था।
हाँ।
चौदह तारीख की सवेरे अब हमें थोड़ा बुखार चालू हुआ कि इसका जो है टेंडर हमने आज रात को तो हमको करना है, और जो हमारा कंसल्टेंट लगा हुआ था वो उन्होंने कभी ईपीसी, क्योंकि कंसल्टेंट भी पुराना जो लगा हुआ था, तो हमने कहा इनसे नहीं हो पाएगा।
हाँ। <laughs> हाँ।
तो उसी वक्त हमने इमीडिएटली
नया कंसल्टेंट।
नया कंसल्टेंट जो है, जिन्होंने ईपीसी वगैरह में जिनका काफ़ी एक्सपीरियंस था, मैं किसी का पर्टिकुलर नाम नहीं ले रहा हूँ इसलिए क्योंकि मैं वो नहीं चाहता कि किसी पर्टिकुलर के लिए बोलूँ।
करेक्ट। ठीक है। हाँ।
तो वो एक एक्सपीरियंस हमने कंसल्टेंसी फर्म को बोला कि भाई आप जो कुछ भी कर रहे हो छोड़ो, आज अभी सैटरडे का आई थिंक दिन था, बारह बजे ऑफिस पहुँचो, अपनी टीम को भी बुलाया, उनकी टीम को बुलाया, मैंने कहा कोई घर नहीं जाएगा जब तक टेंडर डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं होगा।
हाँ। जी। जब तक ये
हम दिन और रात, हम मंडे रात को दो बजे वहाँ से फिर ऑफिस से गए हैं।
हाँ। आप लोग संडे को गए थे?
सैटरडे को हम बारह बजे आए थे दोपहर में, और हम मंडे रात को दो बजे तक वहीं बैठे थे सब लोग, क्योंकि टेंडर डॉक्यूमेंट बन रहा था, रिवीजन हो रहा था, जो जो भी करना है सब चीज़ें, क्योंकि आपको ईपीसी टेंडर करना है और उसमें सबको सोचना है, होटल का कोई डिज़ाइन नहीं है अभी, होटल कौन ऑपरेटर आएगा क्या आएगा कुछ नहीं पता है, तो आप कैसे करें टेंडर।
हाँ, दोपहर में। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। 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 अभी होटल का कुछ नहीं पता है।
तो हमने कहा अच्छा ठीक है, सिविल स्ट्रक्चर तो बनेगा ही, तो सिविल स्ट्रक्चर क्या बनेगा, सब किताबें लिए, क्योंकि सीखना भी है सब कुछ फटाफट, ऑन द जॉब लर्निंग है, लेकिन you can not be wrong.
हाँ। हाँ। हाँ।
तो आपको वो सब चीज़ें देखते हुए तो हमने वो सब जितना कहते हैं लिटरेचर सब पढ़ रहे हैं, सब कुछ काम हो रहा है हाथ के हाथ। तो हमारी अकाउंट्स टीम भी वहीं पे, एडमिनिस्ट्रेशन, इंजीनियरिंग जो भी है, छोटी सी टीम थी हमारी, सब वहीं पे बैठे हैं, कंसल्टेंट की टीम भी वहीं बैठी है, और हम टेंडर बना रहे हैं।
जी। जी। जी।
रात को दो बजे हमने टेंडर डॉक्यूमेंट अपलोड कर दिया।
अपलोड किया। सर अब आपने सैटरडे को दोपहर 12 बजे आके मंडे रात को 2 बजे तक रह के अपना टेंडर अपलोड कर दिया।
टेंडर अब टेंडर हमने अपलोड कर दिया।
यहाँ से क्या हो रहा है सर अब?
अब टेंडर क्योंकि एक ये बहुत ही जो है जिसको कहते हैं ना कि डिटेल्ड प्लानिंग वाला काम था, तो कोई भी अगर बिडर भी आएगा तो उसको प्री बिड क्वेरीज भी होंगी, साइट पे भी देखेगा, तो वो सब साइट विजिट और प्री बिड क्वेरीज और वो सब चीज़ भी करना था।
हम्म। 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 हम्म।
उनकी जितनी क्वेरीज हैं उनका हमको साथ साथ जवाब भी देना है, क्योंकि हमारे पास ये लीवे नहीं था कि आप है ना इसको एक महीना डेढ़ महीना कुछ एक्सटेंड कर सकते हैं।
समय की कमी है। जी।
तो हमें सब चीज़ें, तो लोगों का डिमांड ये थी कि आप इसको एक्सटेंड कर दीजिए, और हमारा उनसे कहना ये था कि कम से कम आप हमारी एफिशिएंसी मैच कर लीजिए, कि प्राइवेट सेक्टर हो, आप कहते हो गवर्नमेंट सेक्टर स्लो होता है, कम से कम गवर्नमेंट सेक्टर की आप एफिशिएंसी मैच कर लो, ठीक है, at least match our efficiency, हम उससे ज़्यादा की बात नहीं कर रहे।
हम्म। हम्म, हम्म। आज फास्ट है, करेक्ट। हाँ। हाँ। जी। जी, जी।
तो इस तरह से कह के मैं उनको थोड़ा मोटिवेट करता था कि भाई अगर हम है ना दिन रात काम कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हो।
हाँ। हाँ। ठीक बात, हाँ।
मैंने बताया ना, तीस रूम फाइव स्टार और डेढ़ सौ रूम बजट होटल और एक सौ बीस रूम थ्री स्टार।
हम्म। जी। जी।
तो जब हम ये सारा बिडिंग के दौरान जितने कॉन्ट्रैक्टर्स और ये सब आ रहे थे, जो क्वेश्चंस पूछ रहे थे, और इधर हम ये भी देख रहे थे कि हमें ये पता था खुद तो हम चला नहीं सकते, किसी ऑपरेटर को रखना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्टेशन के ऊपर हमें जो बनाना था वो सौ मीटर बाई सौ मीटर की प्लेट, मतलब हमें हंड्रेड मीटर बाई हंड्रेड मीटर की स्पेस क्रिएट करनी थी ट्रैक के ऊपर, रनिंग ट्रैक के ऊपर।
करेक्ट। जी। जी, जी।
तो हमने देखा वो डिज़ाइन में पहली चीज़ तो 100 मीटर बाई 100 मीटर के ऊपर आप तीन तरह के होटल क्रिएट ही नहीं कर सकते, क्योंकि हर एक की एंट्री एग्जिट भाई ऐसा ना, हर एक जगह पे अलग अलग तरह की क्लाइंट।
क्यों सर क्या तकलीफ़ थी इसके अंदर? हाँ। करेक्ट जी, जी।
आप ऐसा तो है नहीं कि फाइव स्टार से सबको है ना बजट वाले को घुसाओगे या बजट वाले से आप है ना फाइव स्टार को घुसाओगे, तो आपको अलग लेवल की फैसिलिटीज़ भी देनी है और मेरे पास सिर्फ 100 मीटर बाई 100 मीटर की जगह है, उसी के अंदर आपको सब कुछ देना है।
ठीक बात है। हाँ। जी। जी।
फिर ऑपरेटर कोई ऐसा नहीं जो तीनों लेवल को है ना ऑपरेट करता, मतलब फोर स्टार फाइव स्टार को ऑपरेट करते हैं, लेकिन बजट से लेके जो है फाइव स्टार तक वो वो वाला है ना ऑपरेटर नहीं है कोई।
करेक्ट। लेकिन 5 से 3 हाँ। हुँ।
फिर और थोड़ा सा ये भी रिसर्च किया कि हमें एक्चुअली कन्वेंशन में जितने लोग भी आते हैं उनको चाहिए होता फाइव स्टार ही, तो आपको बहुत हाई लेवल का लग्जरी लेवल का नहीं चाहिए, बट है ना फाइव स्टार बिजनेस लेवल का चाहिए।
हुँ। हुँ। ठीक बात है।
कुल मिला के ये समझ में आया कि ये जो है, जो हमने अभी जो आस्क दिया है ये आस्क डिलीवरेबल नहीं है।
हुँ। ठीक बात है, ये सभी बनाने के बाद।
नहीं, ये तो अब टेंडर चल रहा है, ये डिलीवरेबल नहीं है, इसको मॉडिफाई करना पड़ेगा।
हाँ।
तो हमने फिर गवर्नमेंट ऑफ गुजरात के साथ भी डिस्कस किया और ये हुआ कि इसको आप कॉरिजेंडम निकालो कि ये 300 के 300 कमरे, उस वक्त 300 कमरे का टेंडर निकला था, तो ये 300 कमरे सारे फाइव स्टार होंगे।
हुँ। हुँ। 5 स्टार ही बनेंगे। <laughs> हाँ, हाँ।
तो ये हमने टेंडर के अंदर कॉरिजेंडम में निकाला।
मतलब सर अब ये बात भी मैं समझूँ कि जो 300 के 300 कमरों का मिनिमम जो 5 स्टार के कमरे का मिनिमम था कि ये 75 से 1 करोड़ के बनते हैं, अब 300 के कमरों का बजट ही हो जाएगा।
तीन, हाँ, अब क्योंकि एस्टिमेट तो वही सैंक्शन था, अब एस्टिमेट को चेंज कराएं, हमने कहा भाई एस्टिमेट तो चेंज होगा ही होगा क्योंकि अभी तक डिज़ाइन तो हमारे पास कुछ था ही नहीं, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स आएंगे, हमने तो पीपीपी के हिसाब से, परकी के हिसाब से कुछ पकड़ रखा है।
जी। जी। जी।
अब जब डिज़ाइन बनेगा, ट्रैक के ऊपर डिज़ाइन करना है, हमने तो कोई डिज़ाइन भी नहीं किया।
जी।
तो अब जब ये डिज़ाइन बनेगा तो सब चीज़ें रिवीजन होगी, तो एक बार जब रिवीजन होगा तो उस वक्त हम वापस से गवर्नमेंट के पास जाएंगे, दोनों गवर्नमेंट से सैंक्शन, क्योंकि इस वक्त बजट बन रहा है, फरवरी बजट पेश हो जाता है।
हुँ।
तो अगर हम इस वक्त कुछ भी चेंज करेंगे तो ये बजट में नहीं आ पाएगा, अगर बजट में नहीं आएगा हम टेंडर नहीं अवार्ड कर पाएंगे।
ठीक बात है।
तो हमारी तो टाइमलाइन जो है सारी की सारी थी कि किसी भी तरह कॉन्ट्रैक्ट तो अवार्ड होना है, उसके लिए एस्टिमेट सैंक्शन होना है, और एस्टिमेट सैंक्शन होने के लिए अगर अभी हमने छेड़खान की तो दोनों गवर्नमेंट से हम नहीं, आ, क्योंकि ये हम नवंबर लगभग एंड के अंदर हमको ये सब चीज़ें जिसको कहते हैं नवंबर में हमें ये चीज़ें पूरी क्लियर हुई थी, तब तक वो सैंक्शन की एडवांस स्टेज पे चला गया था।
जी। जी। हाँ। करा पाएँगे। जी। जी।
सो हमने कॉरिजेंडम निकाल दिया कि हम अपने बोर्ड से हमने अप्रूवल कर, कर लिया कि हम फाइव स्टार पे जा रहे हैं और बाद में हम इसका एस्टिमेट रिवाइजेशन कराएंगे।
हाँ। जी, जी।
टेंडर जो है खुल गया,
जी।
खुल गया तो कुल मिला के जो अच्छा हमने कहा कि अगर हम एल वन बिडर वाले सिस्टम पे गए, जो सरकार का नॉर्मल सिस्टम है, तो फाइव स्टार होटल तो सरकार में आज तक बनाया नहीं है।
जी। एल1 मतलब क्या हो गया सर?
एल वन एल वन में क्या होता है, सरकार कोई भी वर्क टेंडर करती है तो जो भी कॉस्ट के अंदर सबसे कम है और अदरवाइज क्वालिफाइड है तो आप उसको अवार्ड कर देते हो।
हाँ। हाँ। ठीक है।
अब एल वन बिडर जो है, अब मैं अगर एल वन पे अगर जाऊंगा तो मैं 5 स्टार होटल कहाँ से बनाऊंगा? सरकार में पहली बार बना रहे थे, पहली बार, पहली बार not only 5 star hotel बना रहे हैं, तो वो भी ट्रैक के ऊपर बना रहे हैं।
ठीक बात है, कोई होगा ही नहीं ऐसा कॉन्ट्रैक्टर।
तो इतना कॉम्प्लिकेटेड प्रोजेक्ट को हम बना रहे हैं, स्टेशन डेवलपमेंट का भी प्रोजेक्ट है साथ साथ, और उसको हम एल वन पे दे दें।
हाँ।
अब उसके बाद एल वन के अंदर तो, तो आपने इतनी वैल्यू का काम किया होना चाहिए कि अगर मेरा लेटर से दो सौ करोड़ का टेंडर है ये, तो आपने एक काम सिमिलर नेचर का, तो उसके अंदर कोई किसी ने भी बिल्डिंग का काम किया हो तो वो क्वालिफाई कर जाएगा, या दो काम है ना जो है फिफ्टी परसेंट वैल्यू की, या तीन काम थर्टी परसेंट वैल्यू के, तो इस तरह से होता है जो सीबीसी की गाइडलाइन।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमने इसके अंदर एक थोड़ा सा यूनिक किया, हमने कहा हम आपको पहले टेक्निकली क्वालिफाई करेंगे, उस टेक्निकली क्वालिफिकेशन के अंदर आपके मिनिमम मार्क्स अगर इसके ऊपर हुए तो हम आपकी फाइनेंशियल बिड खोलेंगे।
हम्म। हम्म। ठीक बात।
तो ये वर्क स्टैंडर्ड में नॉर्मली नहीं होता था, ये हमने पहली बार इंट्रोड्यूस किया।
हाँ। कोई भी टेक्निकली क्वालिफाई एक क्राइटेरिया नहीं होता था।
हाँ, नहीं होता था, वर्क स्टैंडर्ड में नहीं होता, कंसल्टेंसी में होता था, वर्क्स में नहीं होता था।
जी, ठीक बात, ठीक ठीक।
अब मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने डाला है।
जी।
हमने थोड़ा सा सोच के पहले से ही हमने ये डाला कि हमें 5 स्टार होटल बनाना है, तो हमने एक रेटिंग का सिस्टम बना रखा था, टेंडर में डाल रखा था।
हम्म। जी।
अब उसके हिसाब से कुल मिला के दो टेंडर्स जो हैं वो वो आए, जिस दो आए जिसमें से एक जो है वो क्वालिफाई हुआ खोलने के लिए।
हम्म। क्वालिफाई हुए। हाँ, अच्छा आए दो। हाँ। क्वालिफाई हाँ।
तो खैर कंडीशन ऐसी थी अगर एक ही क्वालिफाई हो तो आप दूसरे का भी खोल सकते हो।
हाँ।
अब हमें ये सब चीज़ें जो है पंद्रह दिसंबर को स्टेट गवर्नमेंट के साथ, क्योंकि जो टेंडर कमेटी थी अब उसमें स्टेट गवर्नमेंट के भी अधिकारी थे, रेलवे के भी अधिकारी थे और आईआरएसडीसी के भी अधिकारी थे।
हम्म।
तो थोड़ी बड़ी सी टेंडर कमेटी थी और ये सब डिस्कशन हो रहा है, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी कमरे में बैठे हैं कि इसको अगर हम प्राइस बिड को खोलते हैं और इसका प्राइस बिड हायर आया तो हम अवार्ड तो कर नहीं पाएंगे और फिर ये भी अगली बार पार्टिसिपेट नहीं करेगा, तो प्राइस बिड हम नहीं खोल सकते।
हम्म। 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 हम्म।
चीफ सेक्रेटरी के साथ भी डिस्कशन हुआ, कुल मिला के ये निकला कि हम जो है इसको टेंडर को डिस्चार्ज करना पड़ेगा। हमें 9 जनवरी 2017 को फाउंडेशन स्टोन रखना है और 15 दिसंबर 2016 को ये सब डिस्कशन हो रहा है कि भैया टेंडर जो है इसको डिस्चार्ज करना पड़ेगा, री इनवाइट।
हम्म। हम्म।
तो हमने कहा कि जी जो फाउंडेशन स्टोन है उसको पोस्टपोन कर लेते हैं ना, वो तो डेट डिसाइड हो गई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तुरंत फिर सारा बैठ के अध्ययन किया कि हम मिनिमम कितने दिन पे जो है ईपीसी टेंडर इस साइज़ का कर सकते हैं, तो पंद्रह दिन का स्पेशल कंडीशन में कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
तो कैलकुलेट किया कि अगर ये हमने आज रात को टेंडर नोटिस नहीं निकाला तो तो ये तो हमारा तो जो है टेंडर नोटिस ही नहीं निकल पाएगा।
हम्म। हम्म।
तो तुरंत जो है रात को ही उसी वक्त टेंडर नोटिस बना के किसी तरह से हमने उसको पब्लिश कराया।
जी।
मतलब सवेरे उठ के हमारा सबसे पहला काम ये था पेपर में छपा या नहीं छपा, ठीक है, टेंडर नोटिस छप गया, उसी दिन शाम को हमको टेंडर भी अपलोड करना था।
<laughs> हाँ,
तो जितने हमने कॉरिजेंडम जितने इशू किए थे, जो भी क्लैरिफिकेशन लोगों के आए थे, उसी दिन हमारी आईआरएसडीसी की सारी टीम बैठी हुई थी, फाइनेंस की, कंसल्टेंट्स की, सब गांधीनगर में बैठे हुए थे।
हाँ। हम्म।
सवेरे से लेके शाम तक हमने सारा डॉक्यूमेंट उसको कंपाइल किया।
हम्म।
कंपाइल करके हमने शाम को अपलोड किया, उसके बाद हमने यहाँ से फ़्लाइट पकड़ी दिल्ली जाने की।
हम्म।
टेंडर अपलोड हो गया। और फिर वही एक वीक के बाद हमने रखा था कि भैया आप क्या साइट विजिट और प्री बिड क्वेरीज और उनका answer.
हम्म।
Twenty four by seven हमारे यहाँ पर किसी भी क्वेरी का जवाब देने के लिए ऑफ़िस चालू था।
काम चलता ठीक है।
लोगों का ये था कि जी टाइम कम है, आप ना इसको टाइम बढ़ाइए।
हाँ।
हमने कहा आप कम से कम हमारी एफिशिएंसी को मैच करिए।
बढ़ाइए हाँ।
हमारा सबसे एक ही रिक्वेस्ट था, आप कम से कम you are private sector, please match government sector efficiency.
हम्म। हम्म। ji. जी जी कमाल की बात हाँ।
ठीक है, मतलब नॉर्मली हमेशा ये सरकार के ऊपर जहमत होती है कि है ना सरकार धीरे काम कर, प्राइवेट वाले फास्ट करते, तो इसलिए मैंने यही एक अपना जो है टूल यूज़ करता था कि at least match our efficiency.
बिल्कुल बिल्कुल हाँ। सरकार स्लो है प्राइवेट वाले फास्ट करते हैं। हाँ। Hmm.
Pre bid queries हुई और हमारा जो है कुल मिला के जितनी क्वेरीज थी किया, थोड़ा सा हमने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को भी थोड़ा सा चेंज किया था। पांच जो हैं हमारे इस बार बिड्स आ गई, पांच बिड्स आ गई।
बिड्स आ गई ठीक है।
तीस दिसंबर नहीं इकतीस दिसंबर को आई थिंक हमारा टेंडर जो है वो खुला।
जी।
तो सब कुछ चीज़ें हमने अपना जिसको कहते हैं ना कि भाई टेंडर खुलने के बाद उनका बैंक गारंटी ये सब कुछ वेरीफाई होता है, सब कुछ होता है।
जी।
तो वो हमने सारा अपने फाइनेंस डिपार्टमेंट को सबको लगा रखा था कि जैसे ही आएगा खुलेगा, within minutes it should go to the banks, phone should go to the bank and उनसे बोलो कि मेरे को शाम तक मतलब दो घंटे के अंदर अंदर वेरिफिकेशन चाहिए, सही है गलत है।
जी। As quick as possible. Correct. चाहिए ही चाहिए। जी।
ठीक है, सारी पूरी टीम बैठी हुई थी, न्यू ईयर भी मनाना था, ठीक है, और इधर ये काम भी चल रहा था।
हम्म। हम्म।
तो आई थिंक तीस दिसंबर को खोला था, तो हमने इकतीस दिसंबर तक किस किस के उसमें क्या क्या क्वेरीज हैं वो क्वेरीज निकाल ली थी, सब कुछ कर लिया था।
हम्म। जी। सब रिजॉल्व।
और उन सब जितने भी कॉन्ट्रैक्टर सबको बोल रखा था फ़ोन किसी भी वक्त आ सकता, आपका व्यक्ति अवेलेबल होना चाहिए, जो क्वेरीज हैं उनका सबका जवाब मेरे को आई थिंक एक जनवरी की छुट्टी थी, दो जनवरी को मुझे चाहिए और दो जनवरी को हम Gandhinagar में मिलेंगे।
जी जी। जी हाँ। हम्म। हम्म।
ये सारा सब कुछ करके हम दो जनवरी को Gandhinagar में थे। वहाँ पे सारे अधिकारी गवर्नमेंट के वाइब्रेंट गुजरात में बिजी थे।
हम्म।
टेंडर वही टू पैकेट सिस्टम वाला था।
हम्म।
हमने आ, उनका पूरा जो है टेक्निकल इवेल्युएशन किया, उनके जो क्लैरिफिकेशन वगैरह आए थे वो भी सब आ गए। इवेल्युएशन करने के बाद पाँच में से चार क्वालिफाई किए और आ, शाम को, क्योंकि ई टेंडर के अंदर सबसे अच्छा फ़ायदा ये होता है कि आप कहीं पे भी प्राइस बिड खोल सकते हो, तो हमने वहीं Gandhinagar station पे प्राइस बिड खोली और दो टेंडर्स जो हैं उसमें हमारे एस्टिमेट की कॉस्ट से नीचे आ गए और एक हमें जिसको कहते हैं राहत मिली कि हम टेंडर इसको अवार्ड कर पाएंगे।
हम्म। हम्म। करेक्ट हाँ। हाँ जी। हाँ। हाँ। कर पाएंगे हाँ।
और तुरंत जो है फिर हमने जिसको कहते हैं ना ऊपर तक मैसेज गया कि बिड इज़ सक्सेसफुल.
हम्म हम्म।
तो जो एजेंसी जो आई थी, बहुत बड़ी एजेंसी नहीं थी, लेकिन बड़ी रीजनेबल बड़ी थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आ, कुछ ये हुआ कि जी आप इसके पहले एक बार क्रेडेंशियल्स अदरवाइज मतलब पेपर पे तो है, लेकिन फ़ोन करके भी पूछिए कि काम कर पाएगा नहीं कर पाएगा।
हम्म।
तो फिर हमने, क्योंकि एनबीसीसी वगैरह में एजेंसी काम करे, वो सब कंफर्म करके रात को साढ़े आठ नौ बजे फिर वो खबर जो है पीएमओ कंफर्म कर दी गई कि tender is successful, foundation stone will be laid.
सब आपने कंफर्म कर लिया। हम्म। हम्म। hmm. हम्म।
तीन जनवरी को ये सब काम ख़त्म हुआ। उसके बाद चेयरमैन रेलवे बोर्ड उनको है ना बताया गया, तो उनको भी विश्वास ही नहीं था कि इतनी जल्दी काम हो सकता है कि आप 16 दिसंबर को टेंडर फ्लोट कर रहे हैं और 3 जनवरी को आप जो है डेढ़ सौ करोड़ का टेंडर अवार्ड कर रहे हैं ईपीसी का।
हम्म। हाँ। हाँ। कमाल, हाँ।
कर दिया। It was a emotional moment for the entire team which was working, क्योंकि it was just next to impossible.
हाँ। करेक्ट। ठीक है, हाँ।
टेंडर अवार्ड हो गया।
हाँ।
फाउंडेशन स्टोन जिस दिन ले करना था, फिर हमारी टीम सारी लगी, क्योंकि फाउंडेशन स्टोन ले करना है तो उसके लिए भी पूरी तैयारी करनी होती है।
हाँ।
तो हम फिर प्रोड्यूसर डायरेक्टर भी बने, तो एक पाँच मिनट की फिल्म कुछ चलानी थी, तो वो सब है ना क्या क्या शूटिंग होनी है, तो वो उसके उसमें लगे।
हम्म। करेक्ट। जी। जी। जी।
फिर उसके बाद वहाँ से फिर काम चालू हुआ कि अब प्रोजेक्ट का डिज़ाइनिंग करना है।
जी।
अब प्रोजेक्ट का जो डिज़ाइन करना है तो इस तरह का तो काम कभी हुआ ही नहीं। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो कभी नहीं हुई।
जी।
इनफैक्ट हम थोड़ा सा पहले जो है स्टेट गवर्नमेंट के पास ये भी चले गए थे कि ये जो पूरी बिल्डिंग बनेगी, लेआउट प्लानिंग वगैरह, ये रेलवे एक्ट के तहत होगी। जो मैंने आपको एक बताया था कि रेलवे एक्ट में अमेंडमेंट हुआ था कि आप कमर्शियल डेवलपमेंट कर सकते हो।
जी। जी।
तो ये बिल्डिंग का स्टेट गवर्नमेंट से हमने पहले ही चिट्ठी ले ली थी कि ये जो बिल्डिंग बनेगी, ये सारा का सारा building plan approval, layout approval, occupancy certificate सब कुछ रेलवे एक्ट के तहत होगा, तो आईआरएसडीसी उसको अप्रूव करेगा।
हाँ। रेलवे एक्ट के तहत। ठीक है। हाँ।
तो ये ये काम भी साथ साथ चल रहा था।
हाँ।
अब जो डिज़ाइन के लिए फिर हमको डिज़ाइनर्स ढूंढने थे, तो हमने सब, अच्छा ये डिज़ाइनर सारे ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर के स्कोप में थे, लेकिन हमसे वो वेट करके ही उसको रखने थे।
हम्म। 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 हम्म।
तो वो डिज़ाइनर्स, होटल के डिज़ाइनर्स, क्योंकि होटल का डिज़ाइन, क्योंकि पूरा हमारे पास डिज़ाइन नहीं था, तो हमने ईपीसी कॉन्ट्रैक्टर की रिस्पॉन्सिबिलिटी में रखा था कि हम एक ऑपरेटर अपॉइंट करेंगे, ऑपरेटर के साथ कंसल्टेशन करके आपको होटल का डिज़ाइन फाइनल करना है, ताकि कल को कॉन्फ्लिक्ट ना हो।
हम्म। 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 हम्म।
वो बोले जी आपने कुछ ये बताया था कि ये आपको लगभग इतना एरिया बनाना है, ये ये चीज़ें बनानी है, और ये डिज़ाइन आपको ही कंसल्टेंट्स लगा के आप ही के स्कोप के अंदर है उसको फाइनल करना है, ताकि हम कॉन्फ्लिक्ट को रोक सकें।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। करेक्ट। हाँ।
तो ये अब design, proof check, consultant,
sir design पे चलते हैं। अब डिज़ाइन जब हो रहा है तो किस को किसने डिज़ाइन किया, क्या रहा उसमें आप लोग की क्या भागीदारी थी और उसमें क्या क्या नुआंसेस थे, क्या कमाल की बात थी?
डिज़ाइन में अब जो सबसे पहली जो चीज़ आई, अब ये हुआ कि टाइम लिमिट ये था कि हमको दो से तीन साल के अंदर ये ख़त्म करना है।
हम्म। हम्म।
मतलब पहले तो ये सोच थी जब शुरू में चालू हुए थे कि नेक्स्ट वाइब्रेंट गुजरात से पहले इसको ख़त्म कर लिया जाए।
खत्म करना है, हाँ।
वाइब्रेंट गुजरात हर दो साल में होती है।
ठीक है।
जब हम डिज़ाइन के अंदर डिटेल में घुसे, क्योंकि जनवरी में तो हमने ये अवार्ड किया है, तो इसेंशली ये सब चीज़ें जितनी भी हैं, फाउंडेशन का डिज़ाइन, अब फाउंडेशन का जो लोड आ रहा था बारह हज़ार टन,
हम्म। वाह।
अरे वाह!
एक एक पाइल जो है वो आ रही थी कि तीन हज़ार टन के लिए मुझे एक एक पाइल डिज़ाइन करनी क्योंकि सॉइल की कंडीशन ऐसी थी कि मुझे वहाँ पर वहाँ पर होटल का, क्योंकि मेरे को सौ मीटर के बाई सौ मीटर की प्लेट, मैं फाउंडेशन अपनी मर्ज़ी से कहीं पर भी नहीं लेकर आ सकता, जहाँ प्लेटफॉर्म है मैं उसी जगह पे फाउंडेशन लेकर आ सकता हूँ।
हम्म। हम्म। जी, करेक्ट।
लेकिन मेरा होटल जो है उसका कॉलम, तो मेरा होटल का कोई भी कॉलम ग्राउंड तक नहीं आता है।
हाँ, हाँ।
वो सारे होटल के कॉलम मेरा एक ट्रांसफ़र गर्डर है साढ़े सात मीटर डीप, तीन मंजिला, इतना बड़ा मेरा एक गर्डर है, उस गर्डर के ऊपर होटल के सारे कॉलम्स आते हैं, वहाँ से मेरा लोड ट्रांसफ़र होके वो जो है बड़े बड़े कॉलम्स पे आता है ढाई मीटर बाई ढाई मीटर, वहाँ से फिर वो पाइल फाउंडेशन में एक राफ्ट बनी है।
हाँ। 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 हम्म। हम्म।
अब मैं पूरा फाउंडेशन का डिज़ाइन पूरा फाइनल करूँ और उसके बाद काम चालू कराऊँ तो मेरा बारिश का सीज़न शुरू हो जाता है, तो फिर मेरे चार महीने निकल जाएँगे।
हम्म। काम रुक जाएगा, जी।
तो हमने फिर ये भी रिस्क ली कि बिना फाउंडेशन का डिज़ाइन पूरा फाइनल हुए हमने काम चालू करा दिया।
हाँ। हाँ।
तो हमें क्वेश्चन किया गया कि आप कैसे कैसे करा सकते हो।
हाँ। हाँ।
हमने कहा सर वर्स्ट केस सिनेरियो में क्या होगा, मेरे को पाइल एक और लगानी पड़ेगी, मेरी पाइल अभी मैंने खोदनी चालू की है, मेरे को उसकी डेप्थ बढ़ानी पड़ेगी, मेरा पाइल लोड टेस्ट, क्योंकि वो तीन हज़ार टन का हमारा पाइल लोड टेस्ट था, वो भी कभी नहीं हुआ था।
हाँ। ठीक बात। हाँ। ठीक है। हाँ।
अब आईआईटी रुड़की को हमने प्रूफ चेक कंसल्टेंट रखा था, तो सब चीज़ें जिसको कहते हैं ना पहली बार हो रही थी, तो उस चक्कर में हर एक में टाइम भी लग रहा था और we wanted to be absolutely sure.
हाँ। हाँ। हाँ।
और आपको जो डिज़ाइन करना है वो भी 120 साल का डिज़ाइन करना है, कम कम से कम जो लाइफ है, क्योंकि ट्रैक के ऊपर आप बना रहे हैं, तो आपको कल को कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी, मतलब ये पहला होटल है जिसको कमिश्नर ऑफ रेलवे सेफ्टी ने भी अप्रूव किया, क्योंकि ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ये ब्रिज की तरह से।
हम्म। हम्म। ठीक है। हाँ। करेक्ट।
तो इन सब में हमारे जो डिज़ाइन चैलेंजेस थे, तो वो सब हम डिज़ाइन चैलेंजेस, कंस्ट्रक्शन चैलेंजेस, या हमें तो हमने पाइल्स जो हैं शुरू हमने फर्स्ट में,
तो आपने बोल दिया कि ज़्यादा से ज़्यादा मुझे एक पाइल और लगानी पड़ेगी और वो अग्री समझ गए इस बात को।
हाँ वो समझ गए, और कॉन्ट्रैक्टर से हमने लिखवा लिया कि क्योंकि उसकी भी टाइमलाइन था कि अगर कोई वेरिएशन होता है तो वो उसको उसकी कॉस्ट पे जाएगा, तो हमने अपने आप को उस तरह से सेव कर लिया।
हाँ। हम्म, हम्म। हम्म।
कॉन्ट्रैक्टर को भी पता था कि भाई पाइल तो उसको लगानी लगानी है, ये सब उसी की कॉस्ट में है, क्योंकि ईपीसी लमसम कॉस्ट पे होता है।
ठीक है। हाँ। जी।
तो काम हम बारिश से पहले चालू करा पाए। फर्स्ट मे जो गुजरात का जो फाउंडेशन डे है, उस दिन हमने बाकायदा स्टेट गवर्नमेंट के अधिकारियों को बुला के चीफ सेक्रेटरी पूजा वगैरह करके हमने साइट पे काम चालू किया।
हम्म। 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 जी।
तो हमको जो पाइल्स भी जो लगानी थी, मेरे ख्याल में आई थिंक 700 पाइल्स वगैरह कुछ है ना ड्राइव करनी थी, तो वो भी एक बहुत लंबा चौड़ा काम था कि पाइल आप ड्राइव करो, फिर उसके बाद पाइल कैप लगाओ, फिर पाइल कैप के ऊपर फिर आपका कॉलम कास्टिंग चालू होगा।
हम्म। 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 हम्म।
तो एक पूरा सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स वो हमको करना था, और वो हमको कुछ हमारा ट्रैक के बाहर होगा, कुछ हमारा प्लेटफॉर्म के ऊपर होगा, जहाँ पे हमको काम करते वक्त ट्रैक को भी बंद करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। ऐसे करके आपने 100 बाय 100 मीटर का एक, एक प्लेटफॉर्म तैयार कर लिया।
एक प्लेटफॉर्म तैयार करने का हमने एक वो पूरा वर्क,
जिसके ऊपर लोड आ रहा था सर बारह हज़ार टन, सही कह रहा हूँ?
बारह हज़ार टन हमारे एक फाउंडेशन के ऊपर लोड था, एक फाउंडेशन, हमारे दस कॉलम्स।
एक फाउंडेशन के ऊपर लोड था। और कितनी फाउंडेशन थी टोटल? ठीक है।
अब होटल को हमें कहाँ रखना है, तो ये हुआ कि होटल को हम बिल्कुल ट्रैक का जो फ्रंट वाला पोर्शन है जहाँ पे हमारा लार्जेस्ट स्पैन आ रहा है, उसके बजाय हम थोड़ा सा पीछे ले जाते हैं, क्योंकि जो हमारा प्लेटफॉर्म का डिस्टेंस है, तो एक हमारा जो बीम था, जो कॉलम्स के बीच में डिस्टेंस होता है, वो चौंतीस मीटर का सबसे बड़ा था और अट्ठाईस मीटर का छोटा था।
हाँ। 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 जी। जी।
तो फिर हम उसको थोड़ा सा पीछे खिसकाया कि ताकि होटल का लोड जो है वो छोटे बीम के ऊपर आए।
जी। जी।
अगर छोटे बीम के ऊपर आएगा तो फिर डिज़ाइन करना थोड़ा सा ईजी हो जाएगा, नहीं तो स्ट्रक्चर और हैवी हो जाएगा।
हाँ। ठीक है।
मतलब अगर आप स्ट्रक्चर की उसकी देखें कॉम्प्लेक्सिटी किस तरह का हमको उसमें steel वगैरह लगाना पड़ा, तो जितना आईफिल टावर में स्ट्रक्चरल steel लगा हुआ है, लगभग उतना स्ट्रक्चरल steel हमने इसमें लगाया।
जी। जी। बाप कमाल सर।
और जो आरसीसी के लिए जो रिइंफोर्समेंट steel होता है वो लगभग हमारा उतना लगा है जितना स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में लगा है, जबकि हमारी concrete की क्वांटिटी स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, क्योंकि वो काफ़ी बड़ा एक concrete का स्ट्रक्चर है, उससे हमारी concrete की क्वांटिटी लगभग आधी है।
हाँ।
हमने पचहत्तर हज़ार टन के करीब है ना concrete इसमें लगी है, और स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में इसका लगभग डबल है, ट्रिपल।
हम्म। लेकिन steel क्योंकि आपको मजबूती चाहिए जो।
तो steel बत्तीस एम एम का सरिया हमको यूज़ करना पड़ा।
हाँ। हाँ।
जो ट्रांसफर गर्डर है उसके अंदर हमने स्ट्रक्चरल प्लेट, तीन लेयर्स उनकी, वो स्ट्रक्चरल प्लेट मतलब रीइंफोर्समेंट के अलावा स्ट्रक्चरल प्लेट पूरी की पूरी वो रीइंफोर्समेंट, क्योंकि वो शेयर में अदरवाइज वो फील कर रहा था।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
तो बड़ा एक यूनिक हमको जो उसको कहते हैं ना वो डिज़ाइन बनाना पड़ा ये सारा।
हम्म।
अब जो बाकी पूरा जो हम होटल का फ्रेम खड़ा करेंगे उस पर फिर डिबेट चला कि हम steel का बनाएं या आरसीसी का बनाएं।
हम्म हम्म।
काफ़ी पूरी रिसर्च के बाद, जद्दोजहद के बाद ये निकला कि हम
एक बार आरसीसी बता दें रूफ कॉलम।
आरसीसी, आरसीसी हुआ reinforce cement concrete, cement concrete.
अच्छा रीइंफोर्स सीमेंट Concrete अच्छा।
और steel जो है, क्योंकि आप steel के अंदर जैसे अगर ये देखें जो वर्ल्ड ट्रेड टावर जो गिरी थी न्यूयॉर्क के अंदर, वो पूरा steel का ढांचा था और उसको फिर बाकी सब है ना आप क्लैडिंग कर देते हैं और बिल्डिंग में जब आप यूज़ करते हैं आपको पता नहीं लगता कि steel का ढांचा है या concrete का ढांचा है।
हाँ। हाँ। करेक्ट। जी।
steel का ढांचा आप जल्दी खड़ा कर सकते हैं, concrete का ढांचा क्योंकि आप कास्टिंग करोगे, क्योर क्योरिंग होगी, स्ट्रेंथ आएगी सीमेंट की, फिर उसके बाद आप नेक्स्ट, तो उसमें टाइम लगता है।
हाँ। समय लगता है। हाँ। हम्म।
तो steel उस वक्त जो है सोचा गया कि कंस्ट्रक्शन में उस तरह के लोग हैं नहीं और टाइम लग जाएगा, तो हम concrete पे ही चलते हैं।
हम्म। ठीक है।
At least contractor is well aware, उसने steel में नहीं काम किया है, डिले हो जाएगा, तो हम आरसीसी पे गए।
जी।
ऑफ कोर्स उसके कारण थोड़ा सा हमको टाइम ज़्यादा लगा, बट ये एक मेजर डिसीजन था।
हम्म। हम्म।
उस डिसीजन के साथ अब एक और बहुत बड़ी जो है ना डिसीजन पॉइंट था वो ये था कि ऑपरेटर कौन आएगा, रूम का कैसे ओरिएंटेशन होगा, वो भी कुछ नहीं पता। तो हमें प्लेट ऐसी बनानी है कि जहाँ पे कहीं पे भी रूम आ जाए।
हम्म। अच्छा, हाँ।
तो वो फ्लेक्सिबिलिटी हम ऑपरेटर के हिसाब से कर पाएंगे, ऑपरेटर जब आएगा तब उसके हिसाब से डिज़ाइन करके सारे के सारे रूम्स प्लान कर पाएंगे।
हाँ, हाँ।
तो सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर हमें साथ साथ बनाते जाना है, हम काम कहीं नहीं रोक सकते, हमें आगे बढ़ते जाना है।
जी, करेक्ट, हाँ।
डिसीजन सब कुछ साथ साथ चल रहे हैं, लेकिन हर काम हमको करते जाना है।
हाँ। जी।
कौन कौन से कंसल्टेंट्स लगेंगे, कौन से कॉन्ट्रैक्ट्स लाएंगे। तो शुरू के अंदर जो वो लेके आए डिज़ाइनर्स, तो जब हमने ऑपरेटर लगाया, इवन जो ऑपरेटर लगाने वाला काम है, क्योंकि ऑपरेटर लगाना एक मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट पे, ये भी सरकारी सेक्टर के अंदर पहली बार हुआ था।
हम्म। इसके पहले नहीं होता था।
इससे पहले कोई भी सर मतलब आ, हमारा जो है, जैसे होटल अशोका है, फाइव स्टार होटल है, आईटीडीसी चलाती है, लेकिन कई साल पहले बना हुआ है।
हाँ।
तो किसी गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर फाइव स्टार होटल बनाना एंड उसका मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट देके, क्योंकि वो आईटीडीसी खुद चलाती है, तो मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट देके आज तक काम नहीं हुआ।
करेक्ट।
तो हमें भी एबीसी एनालिसिस से मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट भी डेवलप करना था, सरकार से अप्रूव भी कराना था, और वो प्राइवेट सेक्टर को भी सेल करना था ताकि वो बिड्स आएँ, क्योंकि हमें ओपन टेंडर के ऊपर करना था।
हाँ। जी, हाँ। जी। ले करेक्ट, हाँ।
तो ओपन टेंडर में बहुत सारे ऑपरेटर्स जो हैं, they were not very comfortable.
हाँ, ठीक है।
वो सब है ना यूज टू थे कि भाई आप अक्रॉस द टेबल आप नेगोशिएशन करो, एक से करो, दूसरे से करो, जो भी करो।
हाँ।
और एक नॉर्मली उनकी कंडीशन भी फिक्स होती कि हम इस कंडीशन में, क्योंकि उसमें कुछ भी चेंज करना है तो वो चेंज करने के लिए फिर वो उनके सारे लॉयर्स की टीम बैठेगी।
हाँ। करेक्ट।
तो वो जो मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट का जो टेंडर डॉक्यूमेंट बनाना, that was also very unique experience.
ठीक है, हाँ।
उसको बना के हमने इंडस्ट्री के साथ इंटरेक्ट करके, इंडस्ट्री का जो कहना था, कहते गवर्नमेंट सेक्टर से इतना अच्छा हम टेंडर डॉक्यूमेंट उम्मीद ही नहीं कर सकते थे।
स्टैंडर्ड। हाँ, ठीक है, हाँ।
उसमें फिर उनको सबको तैयार करना, नॉर्मली मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट पे वो कहते हैं कि जी जो आप जितना भी स्टाफ रखेंगे वो आपके रोल पे होगा।
हाँ। हम्म।
अब हम अपने रोल पर अगर रखेंगे कल को फिर वो सरकारी नौकरी के अंदर आप हायर फायर नहीं कर सकते हॉस्पिटैलिटी के अंदर, जबकि ये बहुत ज़रूरी होता है कि कोई अगर नहीं काम कर रहा है ढंग का, गेस्ट के साथ वो है, तो आप आप उसको एस एफ फाइव और एस एफ इलेवन जो major penalty minor penalty system है उसके हिसाब से नहीं चल सकते।
हम्म। करेक्ट। हाँ। तो कैन नॉट बी कंटिन्यूड। हाँ। हाँ।
अगर वो नहीं काम कर रहा उसको निकालना है तो तुरंत निकलेगा वो।
हाँ।
सो वो वाली चीज़ से हम बाहर निकलना चाह रहे थे, तो हमने वो कंडीशन भी डाली कि जो ऑपरेटर आएगा वो कंपनी उसकी रहेगी, पैसा हम देंगे, ठीक है, लेकिन कंपनी आपकी रहेगी, रोल आपके पर रहेगा, क्योंकि सरकार किसी को पे स्केल कैसे अलग अलग देती रहेगी।
हम्म। ठीक है, हाँ। रोल पे आप ही के रहेंगे लेकिन पैसा भले ही हमसे चला जाए। हाँ। सही बात है।
अब आप सरकारी पे स्केल के ऊपर होटल कैसे चलाएंगे?
ठीक बात है।
तो ये बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस थे कि मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट पे अगर अगर आप पनीर और आलू प्याज खर, सरकार खरीदने लग गई तो होटल तो चल दिया, ठीक है।
हाँ। हम्म, सही बात है।
तो वो खरीदने की फ्लेक्सिबिलिटी उसको देनी है, लेकिन सरकारी पैसा वो यूज़ कर रहा है, तो कैसे उसके ऊपर कंट्रोल रखना है।
जी।
तो ये सारी सब जितनी चीज़ें, ये सब चीज़ें हमको पूरी एबीसी एनालिसिस करके हमको पूरी ईजाद करनी पड़ी।
जी।
उसके बाद हमने एक मैनेजमेंट कॉन्ट्रैक्ट जो है वो टेंडर, ओपन टेंडर करके लीला को हमने अवार्ड किया।
जी। हाँ। ठीक है।
और लीला जो है जब वो आया ऑन बोर्ड तो फिर उनकी रिक्वायरमेंट थी कि भाई कंसल्टेंट्स ये चाहिए, इस तरह का डिज़ाइन चाहिए।
हाँ।
तो अब वो कंसल्टेंट्स को फिर लेके आने के लिए फिर वो हमको जो है पूरा एक नया तरीका निकालना पड़ा कि कैसे हम, क्योंकि design concept five star hotel जो पहले एक ट्राई क्वार्टा है इसमें जो है ट्रिनिटी फॉर्म तो ये होटल में आप देखिए तीन टावर्स हैं।
जी। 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 जी।
नॉर्मली कोई भी होटल आपको rectangle, square, circular, half circle इस तरह का मिलेगा।
जी।
ये तीन जो ट्राइकॉटा जो शेप है, ट्रिनिटी जो शेप बोलते हैं, जो यूनिटी और इन्फिनिटी को जो है इटर्निटी को डिवोट करता है, डिफाइन करता है, वो वाली चीज़ इसके अंदर वो कॉन्सेप्ट था।
जी। डिफाइन करते हैं। जी। जी।
अब उस कॉन्सेप्ट पे जो इनिशियल जो आर्किटेक्ट का जो प्लान था उसके हिसाब से उसका कंस्ट्रक्शन बहुत मुश्किल काम था।
ठीक है।
तो ये हुआ उसको मॉडिफाई करना है, लेकिन स्टिल उसको शेप को मेंटेन करना है।
हम्म।
और इस ट्राइकॉटा शेप से सबसे अच्छी चीज़ ये हुई कि आपके सारे रूम्स की विजिबिलिटी जो है ना, ओपन स्काई की जो है वो विजिबिलिटी बहुत अच्छी है।
हम्म। हम्म।
हर रूम में विंडोज़ इस तरह की हैं कि आप स्काई को देख सकते हो, ट्रैक को देख सकते हो, डांडी कुटीर को देख सकते हो, महात्मा मंदिर को देख सकते हो।
ठीक है। ठीक है। जी। जी।
तो ये वाली जो चीज़ है उन सबको करने के लिए फिर हमने एक S R S S A करके डिज़ाइनर है, कॉन्सेप्ट डिज़ाइन, उसको एंगेज किया थ्रू ई पी सी कॉन्ट्रैक्टर।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरे फिर लाइटिंग कंसल्टेंट, इंटीरियर कंसल्टेंट, तो करीब पंद्रह कंसल्टेंट्स थे।
हम्म।
वो कंसल्टेंट कंसल्टेंट्स जो हैं पंद्रह और हमारे लगभग लगभग जो हैं तेईस कॉन्ट्रैक्ट पैकेजेस थे।
हम्म।
तो इन सब चीज़ों को क्योंकि साथ साथ डिज़ाइन भी करते जा रहे थे, कौन कौन से पैकेजेस हैं, कैसे करना है, तो ये सब मैनेजमेंट जो हमारा ये था कॉन्ट्रैक्ट जिस लीला, तो उनके साथ साथ डिस्कशन करके कि जिसको चलाना है उसकी कॉन्करेंस होनी चाहिए, नहीं तो आप कल को नहीं चला पाओगे।
हम्म। बिल्कुल सही बात है। हाँ।
तो जो हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं सरकार का, वो इन्वेस्टमेंट बेकार ना जाए, पहली बार में ठीक हो।
जी। जी।
तो ये सब चीज़ें करते हुए ये एक बहुत आ, मैं कहूँगा चैलेंजिंग वक्त था इसको साथ साथ करना।
हम्म। जी।
एक बहुत बड़ा और चैलेंज है कि अब इस होटल के अंदर, क्योंकि होटल ट्रैक के जो है तेईस मीटर ऊपर है, होटल का जो ग्राउंड फ्लोर है ट्रैक के तेईस मीटर, तो वहाँ तक लोग कैसे पहुँचेंगे?
हम्म। जी।
तो अब उसका डिज़ाइन, क्योंकि अलग अलग डिज़ाइन है, कई होटल में जब नीचे जब जगह नहीं होती तो वो एक एक्सप्रेस लॉबी एक रखते हैं नीचे और एक मेन लॉबी रखते हैं ऊपर, कि आप नीचे एक आए, नीचे से आप छोटी सी वो है, वहाँ से आप ऊपर ले गए, ऊपर फिर एक बड़ा आपका रिसेप्शन होता है।
ठीक बात है। हाँ। को गाइड करके ऊपर ले गए। ठीक है।
तो बॉम्बे वगैरह में या किसी भी आप है ना दुनिया के किसी भी होटल में जाएंगे जहाँ पर नीचे बहुत कम जगह है, वहाँ पर आपको इस तरह का मिल जाएगा।
जी।
तो हमने पहले एक एक्सप्रेस लॉबी वाला कॉन्सेप्ट निकाला, बट फिर ये सोच हुई कि नहीं वो ग्रैंड उतना नहीं लगेगा जो हमारा जैसे महात्मा मंदिर का ग्रैंड मिशन है उसके हिसाब से होना चाहिए।
ठीक है। जी।
तो फिर ये हुआ कि हम एक एलिवेटेड रैंप बनाएंगे, तो ये ये बाद में ऐड हुआ।
हम्म।
तो लगभग एक किलोमीटर का एलिवेटेड रैंप बना।
उसके बाद एक हाँ।
उस एरिया में पूरा एनक्रोचमेंट था, उसका कोर्ट केस चल रहा था।
अच्छा।
अब कोर्ट केस भी चल रहा है और हमें रैंप भी बनाना है, तो कैसे कैसे कौन सा एरिया खाली करके हम कहाँ पर फाउंडेशन कर सकते हैं, तो उस तरह से काम पूरा ये साथ साथ चल रहा है।
हाँ। हम्म। हाँ।
उधर कोर्ट केस है ना, स्टेट गवर्नमेंट कर रही है, स्टेट गवर्नमेंट की ज़मीन थी, तो ये एक डिसीजन हुआ।
जी। जी।
फिर ये हुआ कि अब वहाँ से रैंप तो बना दिया, वहाँ से इस तरफ आने के लिए लेवल क्रॉसिंग तो यूज़ नहीं कर सकते, तो एक रोड अंडर ब्रिज भी बनाना पड़ेगा।
हम्म। जी।
तो एक जो है अट्ठारह मीटर का रोड अंडर ब्रिज भी इसी प्रोजेक्ट का सैंक्शन हुआ ताकि लोग जो होटल से महात्मा मंदिर आना और वहाँ से इधर आना वो तुरंत मिनट्स में पहुँच सकें, लॉजिस्टिक्स के जो समस्याएं वो सॉल्व हो सकें।
जी। ठीक। हम्म।
तो ये सब धीरे धीरे प्रोजेक्ट के अंदर ऐड होते गए।
हम्म।
फिर ये पता लगा कि सर्विस बिल्डिंग जो हम सोच रहे थे कि हम उधर ही बना लेंगे, बिल्डिंग की हाइट जो है ना वो पहले चौवन मीटर सोची सतहत्तर मीटर हो गई,
हाँ। हाँ।
नए सर्विस फ्लोर्स ऐड करने पड़े।
हाँ।
फिर पता लगा नहीं ये सारी सर्विस जितनी रिक्वायरमेंट्स हैं, क्योंकि होटल का जो बैक ऑफ द हाउस, एक हार्ट ऑफ द हाउस होता है, एक बैक ऑफ द हाउस होता है, हमें धीरे धीरे सब चीज़ें पता लगी।
हाँ। हाँ। करेक्ट, हाँ। जी, जी, जी।
ये ये जो आप बाहर जो चीज़ें देखते हैं इसको सर्व करने के लिए बहुत सारा बैक, तो आपका एच वी ए सी कहाँ पर रहेगा, वाटर ट्रीटमेंट प्लांट कहाँ पर रहेगा, सीवरेज ट्रीटमेंट प्लांट कहाँ पर रहेगा, क्योंकि ये पूरा होटल जो है इसका green building के हिसाब से रेटेड फाइव स्टार है, ये जेम फाइव स्टार रेटेड।
बैक ऑफ सही बात है। हाँ। जी।
तो उसके लिए हमें हमें एक नई सर्विस बिल्डिंग बनानी पड़ी। अब नई सर्विस बिल्डिंग हम जो हमारा सौ मीटर बाई सौ मीटर है उसके नीचे तो ट्रैक आएगा और फ्यूचर एक्सपेंशन भी हमें देखना है, तो हमें उसमें एरिया में बना नहीं सकते, हमें उसके बाहर बनानी है।
हम्म। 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 जी।
तो हमने एक नई बिल्डिंग बनाई। अब उस नई बिल्डिंग को बनाने के लिए सारी सर्विसेज को आपको रन करके, इलेक्ट्रिकल हो चाहे वाटर हो चाहे कुछ सीवेज हो, उसको सबको आपको रन करके वहाँ तक लेके जाना है, तो आपकी उसकी सबकी कॉस्ट बढ़ी।
ठीक बात है। हाँ।
तो वो सब जितनी चीज़ें अब उसको वहाँ तक लेके जाने के फिर लगा कि अच्छा ये होटल तो बना लिया, अब आपकी एक अच्छी लॉबी भी चाहिए, तो उसकी एक है ना डेप्थ चाहिए।
जी। जी।
तो फिर हमको एक वो एडिशनल जिसको कहते हैं ना वो एक डेक बनाना पड़ा जो होटल की एंट्री, क्योंकि गाड़ियाँ आएंगी खड़ी रहेंगी, कल को बस आएगी, वो किस किस जगह पर खड़ी होगी, तो वो सारा पूरा हमको प्लान करके ये सब एक्सटेंशन धीरे धीरे जिसको कहते हैं ना बाई एंड बाई डिसीजन होते गए।
हाँ। ठीक बात है। हम्म। हम्म। सर प्लेटफॉर्म जो था, जो नीचे का एरिया था, उसको भी कुछ चेंज किया आप लोगों ने?
और तो ये सब तो क्योंकि बहुत कॉम्प्लिकेटेड पार्ट जो होटल वाला था ये तो चल ही रहा था, साथ साथ हमारा स्टेशन की भी पूरी प्लानिंग चल रही थी, क्योंकि स्टेशन को भी हमें वर्ल्ड क्लास बनाना था, और जब हम फाइव स्टार होटल बना रहे हैं तो हमें फाइव स्टार स्टेशन भी बनाना था।
जी। जी। वर्ल्ड क्लास बनाना था। हम्म।
तो एग्जिस्टिंग स्टेशन की बिल्डिंग के बगल में हमने एक नई बिल्डिंग उसी सौ मीटर बाई सौ मीटर के नीचे बनाई।
हम्म।
वहाँ पर फिर हमने, क्योंकि अब होटल जो बन रहा है ट्रैक के ऊपर बन रहा है, आपने देखा जब ट्रेन चलती है ना तो वाइब्रेशन होता है और इंजन का हॉर्न भी बजता है।
हम्म। ठीक बात है। जी।
अब फाइव स्टार होटल में आप हिलता हुआ फाइव स्टार होटल तो रख नहीं सकते, और वहाँ पर जब अगर इंजन का हॉर्न आए तो लोग है ना, तो हमने फिर उसका पूरा अकॉस्टिक्स, पूरा वाइब्रेशन एनालिसिस वो सारा का सारा कराया कि ताकि हमारा जो होटल बनेगा वो उससे डिस्टर्ब ना हो।
<laughs> बिल्कुल। तो नॉइज़ पर हाँ। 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 और क्या निकला सर उसके अंदर?
और वो हमने सारी प्रिकॉशंस लेके ताकि है ना अकॉस्टिक्स, अगर आप अभी फाइव स्टार होटल में रुकेंगे तो आप नीचे जब ट्रेन देखते हैं तो वो टॉय ट्रेन की तरह से लगती है, ना ना सुनाई देता है और ना आपको जो वाइब्रेशन फील होता है, कुछ नहीं फील होता आपको।
आपको ना सुनाई देगी, कोई वाइब्रेशन फील होगा। हम्म। ये सर कैसे कंट्रोल करते हैं एक बार अगर आप मुझे थोड़ा सा ब्रीफली समझा।
ऐसा आप, क्योंकि हर एक की एक नेचुरल वाइब्रेशन होता है तो आपने जैसे ट्रेन की क्या वो आएगा, इसका स्ट्रक्चर की क्या वाइब्रेशन है, वो कब है ना उसमें रेजोनेंस होगी, कब वो इम्पीड करेगा, तो वो सारा पूरा हमने कंसल्टेंट को लगाया था।
हम्म। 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 हम्म।
काफ़ी रिनाउंड कंसल्टेंट को उनके थ्रू हमने पूरी स्टडी कराई थी, कैसे उसको डैम्पनिंग कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे आपने देखो जापान के अंदर इतने अर्थक्वेक आते हैं लेकिन बिल्डिंग उनकी नहीं गिरती क्योंकि वो अर्थक्वेक प्रूफ डिज़ाइन करते हैं।
करेक्ट। करेक्ट।
अगर मूवमेंट होता है अर्थ और स्ट्रक्चर के बीच में तो एक इस तरह का बेरिंग उसमें रहते हैं, तो उस तरह से वो केयर ली जाती है।
हाँ। हम्म।
तो एक स्ट्रक्चरल फीचर उसके अंदर इंट्रोड्यूस किया।
ठीक है। हाँ। जी।
तो हमारा होटल इसलिए वो सेफ है।
हाँ।
लेकिन होटल से हम डायरेक्टली नीचे ना देखें तो हमने इस स्टेशन के ऊपर एक रूफ क्रिएट की, वो भी इंडियन रेलवे का लार्जेस्ट स्पैन बिना कॉलम का।
जी। जी। जी।
99 मीटर्स अगर हॉरिजॉन्टल यूँ पकड़ें और कर्विलिनियर पकड़ें तो 105 मीटर का।
जी।
तो 105 मीटर का स्पैन,
हाँ।
इस तरह का स्पैन कि जिसमें नीचे से अगर आप है ना जो है पक्षी वक्षी ना बैठ पाएँ, नहीं तो पक्षी बैठेंगे, बीट करेंगे, ये सब करेंगे, आप वर्ल्ड क्लास ये सोच रहे हो उधर से, तो वो हमने उस तरह का वो पूरा डिज़ाइन किया।
हाँ। हाँ। करेक्ट। जी। जी।
तो आ, होटल के दोनों तरफ लगभग चौहत्तर चौहत्तर मीटर, तो वो पूरे एक रूफ एल्यूमिनियम कैल्जिप की रूफ है और उसमें से लाइट भी आनी चाहिए, तो वो सारा का सारा पूरा एक उसको स्ट्रक्चर को डिज़ाइन किया।
हम्म। जी। जी। हाँ।
एक प्लेटफॉर्म से दूसरे प्लेटफॉर्म जाने के लिए सबवे बनाए, कॉन्कोर्स ऊपर से बनाया, क्योंकि हमारा जैसे क्योंकि हमने बताया ना होटल होटल के नीचे फिर हमारा एक कॉन्कोर्स बनाया स्टेशन का, कि जहाँ पर आप पैसेंजर्स के लिए और जनरल जनता के लिए, क्योंकि कई सारे लोग कई बार फाइव स्टार होटल में ठहरते हैं लेकिन ज़रूरी नहीं कि हमेशा फाइव स्टार होटल में ही खाना खाएंगे, तो उन्हें कई बार कुछ थोड़ा वैरायटी फूड चाहिए होता है, तो वो हमने फूड कोर्ट वगैरह ये सब सोचा था कि जो कॉन्कोर्स लेवल होगा उसके ऊपर बनेगा।
जी। जी। हम्म। ठीक बात है, हाँ। करेक्ट। जी।
तो उसमें हमने कुछ ऑफिस ऑफिस का एरिया, इस तरह का कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन का एरिया, वहाँ पे आप आर्ट कल्चर और फूड कोर्ट इस तरह का सब चीज़ें प्रोवाइड कर सकते हैं, सिनेमा हॉल्स रख सकते हैं।
हम्म। जी। जी।
तो हमने छः सिनेमा हॉल का वो भी है ना जो है देखा था कि वहाँ पे स्क्रीन की जगह है।
जी।
तो ये पूरा कॉन्कोर्स उस तरह से डिज़ाइन किया था, एस्केलेटर्स थे, लिफ्ट थे कि आप जब पैसेंजर ज़्यादा हो तो अराइवल डिपार्चर का सेग्रीगेशन हो सके कि आप सबवे यूज़ कर रहे हो जब आपके ट्रेन से उतरने वाले पैसेंजर आ रहे हैं और आप कॉन्कोर्स यूज़ कर रहे हो जो जाने वाले हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन क्योंकि अभी नंबर कम है तो अभी हमने वो कॉन्कोर्स वाला पोर्शन नहीं चालू किया था, सबवे से ही लोग दोनों तरफ आने जाने का काम करते हैं।
जी।
तो ये स्टेशन का पूरा जिसको कहते हैं ना डेवलपमेंट, जो एग्जिस्टिंग एफओबी था उसको हमने चलते ट्रैक के अंदर अगेन उसको डिसमेंटल किया पूरा पूरा। तो ये सारा पूरा स्टेशन का जो ट्रांसफॉर्मेशन है कि ताकि स्टेशन की लुक एंड फील भी फाइव स्टार के साथ पूरी मैच करें और स्टेशन मेरा हमारा फ्यूचर रेडी हो जाए, इन द सेंस कि जो अभी जैसे वहाँ पर वंदे भारत ट्रेन्स भी इंट्रोड्यूस हो गई हैं, तो स्टेशन जो है वो बिफिटिंग हो जाए कि कल को स्टे हमारी ट्रेन से लोग सीधे सीधे किसी कन्वेंशन के लिए आते हैं, होटल के लिए आते हैं, सो वो सीधे वहीं से आए।
हम्म। मैच करे। हाँ। करेक्ट, हाँ। हाँ। सब कुछ एक इकोसिस्टम बन के तैयार हो गया।
सब एक तो उसके आगे हमने बहुत अच्छा एक लैंडस्केपिंग करके पूरा एरिया उसको डेवलप किया।
हम्म।
तो अब स्टेशन भी मैं ये कहूँगा कि वो भी पूरा एक तरह से फाइव स्टार आप उसको स्टेशन बोल सकते हैं।
Sir how did you guys make it green? आपने इसको ग्रीन रखने के लिए क्या क्या इनिशिएटिव्स लिए? चीज़ें एनवायरमेंटली <coughs> एक साउंड प्रोजेक्ट हो, इसके लिए आप लोगों ने क्या क्या किया है सर?
ऐसा कि ग्रीन बिल्डिंग रेटिंग सिस्टम के अंदर एक पूरा डिटेल प्रोसीजर है।
करेक्ट।
उसके अंदर एनर्जी कंजम्पशन से लेके वाटर मैनेजमेंट से लेके वेस्ट मैनेजमेंट से लेके बिल्डिंग मटेरियल से लेके हर चीज़ डिटेल में आती है।
हम्म। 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 जी।
तो जो हमारा एमईपी कंसल्टेंट था उसको हमने शुरू से ही और जो हमारा डिज़ाइन कंसल्टेंट था तो वो हमारी जो चीज़ है वो शुरू से ही पूरे डिज़ाइन के अंदर ही सम्मिलित थी कि जो भी हम बनाएंगे, जो भी हम यूज़ करेंगे, वो सब कुछ हमारा ग्रीन बिल्डिंग रेटिंग नॉर्म के हिसाब से होना कि हमें फाइव स्टार रेटिंग रखनी है।
हम्म। जी। चाहिए थी जी।
नॉट ओनली कंस्ट्रक्शन के बाद बल्कि ओ एन के ओ एन एम के दौरान भी।
हम्म। हम्म।
तो पूरा हमारा ये इंटेलिजेंट बिल्डिंग मैनेजमेंट सिस्टम के ऊपर है कि हमारा एनर्जी जो है वो कम से कम कैसे यूज़ होगी, कैसे जो है हम उसको एसी को मॉनिटर कर पाएंगे, कैसे वाटर को मॉनिटर, तो हमारा जितने भी हमने उसके अंदर वो लगाए हैं वो सब आप उसको जिसको कहते हैं ना कि वेस्टेज को सबको मॉनिटर कर सकते हैं, वाटर को पूरा रिसाइकिल कर सकते हैं, वेस्ट को पूरा रिसाइकिल कर सकते हैं।
जी। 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 जी।
तो वो सब चीज़ें पूरी की पूरी हमने स्टेशन और होटल दोनों के अंदर।
सर जब ट्रेन स्टेशन में घुसती होगी तो उससे फाइव स्टार होटल भी दिखता होगा लोगों को।
ट्रेन घुसती, हाँ, ट्रेन घुसने के वक्त जब वो एंटर करती है और वो जो हमारी 105 मीटर का जो डोम है, तो उससे पहले हाँ दूर से बिल्कुल एकदम फाइव स्टार होटल बहुत अच्छा नज़र आता है।
हाँ। हाँ। हम्म हम्म। तो क्या ये कहना सही होगा सर कि हिंदुस्तान में किसी भी ट्रेन से स्टेशन की तरफ एंट्री करते हुए ये विजुअल, ये एक्सपीरियंस आपको नहीं मिलता होगा जो गांधीनगर में मिलता होगा?
बिल्कुल ट्रेन से और होटल से, होटल से ट्रेन का एक्सपीरियंस और महात्मा मंदिर का एक्सपीरियंस, वो भी एक बहुत सुंदर एक्सपीरियंस है।
हम्म। दोनों ही। हाँ।
अगर आप होटल के ऊपर खड़े होते हैं, जो कि एग्जीक्यूटिव लाउंज बनाई है उसकी रूफ पर खड़े होते हैं, वहाँ से जो महात्मा मंदिर और स्वर्णिम पार्क और जो सेंट्रल विस्टा का जो पूरा कॉन्सेप्ट आता है बिल्कुल सेंट्रल लाइन पे, बहुत ही ब्यूटीफुल व्यू आता है।
हम्म। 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 हम्म।
जो स्विमिंग पूल बनाया है वो इन्फिनिटी स्विमिंग पूल है, मतलब वहाँ से आपको जब आप स्विमिंग कर रहे हो तो आपको ऐसा लगता है बस यहाँ से सीधा डांडी कुटीर।
हम्म। हम्म। हाँ।
और लाइटिंग सिस्टम जो है पूरा एलईडी लाइटिंग, तो बत्तीस तरह के कलर में वो एलईडी लाइटिंग पूरा जो है स्टेशन के ऊपर होता है।
हाँ। करेक्ट।
और वहाँ से जो है होटल से आप है ना पूरा जो डांडी कुटीर है उसके ऊपर भी आप एलईडी प्रोजेक्शन कर सकते हो।
हाँ। कमाल।
तो एक बहुत ही इंटीग्रेटेड मैं कहूँगा ये प्रोजेक्ट बनाया है।
हम्म।
और मेट्रो का भी हमने ध्यान रखा था कि कल को फ्यूचर में जब मेट्रो आएगी तो उसके साथ भी ये ताकि इंटीग्रेट हो जाए।
हम्म। सर इतनी मेहनत आप लोगों ने की, इतने कमाल कमाल के काम किए, इतना रिस्क लिया, इतना कुछ किया आप लोगों ने, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट सैंक्शन कराया, बहुत पैसे लगे। क्या आज की डेट में ये प्रोजेक्ट पैसे बना रहा है सर? ये प्रोजेक्ट कमर्शियली वायबल है?
बहुत बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा।
जी।
इनफैक्ट लोगों का जब
कहाँ था और कहाँ लेके आप लोग आ गए ये बताइएगा सर।
लोगों का ये पूरा विश्वास था कि इस होटल में कोई आके रुकेगा नहीं, ये एक लॉस मेकिंग प्रोजेक्ट सरकार के लिए होगा, क्योंकि महात्मा मंदिर जो बनाया था उसमें गवर्नमेंट फंक्शंस मेनली होते थे, करीब 25 से 30 फंक्शंस साल के अंदर होते थे छोटे छोटे, और 8 करोड़ के करीब का उनका साल का जो है रेवेन्यू आता था।
लॉस मेकिंग, एक और लॉस मेकिंग प्रोजेक्ट हो गया। हम्म। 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 हम्म।
जब हमने होटल को लीला को दिया तो लीला का प्राइवेट सेक्टर जो है पूरा अप्रोच लीला ब्रांड, क्योंकि लीला ब्रांड का ये सबसे इम्पोर्टेंट उनके पोर्टफोलियो के अंदर होटल है ये।
जी। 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 करेक्ट, हाँ।
जो उन्होंने अपनी किताब भी निकाली तो उसको ये it is the most important hotel.
Correct.
हम मतलब मेरे को ये बताते बहुत खुशी हो रही है कि पहले साल से ऑपरेशनली वायबल तीस परसेंट रूम का जो रेंट है इसका, ये प्रीमियम कमांड करता है पूरे अहमदाबाद और गांधीनगर शहर के अंदर।
हम्म। अच्छा। जी। ठीक है।
एवरेज ऑक्यूपेंसी होटल की आज की डेट में 45 टू 50 परसेंट चल रही सालाना,
हाँ, हाँ। जो कि किसी भी होटल के लिए अच्छे अच्छे नंबर हाँ।
बहुत अच्छी है। जो 30 इवेंट्स लगभग करते थे, आज की डेट में सवा सौ से डेढ़ सौ इवेंट्स कर रहे हैं महात्मा मंदिर के अंदर।
कमाल सर।
जो रेवेन्यू आठ करोड़ होता था वो थर्टी नाइन करोड़ हो गया आज की डेट में सिर्फ महात्मा मंदिर से, सिर्फ महात्मा मंदिर कन्वेंशन सेंटर का।
सिर्फ महात्मा मंदिर का रेवेन्यू। जी।
जबकि जैसे यहाँ पर है ना एक बहुत बड़ा रिस्ट्रिक्शन है कि आप महात्मा मंदिर के नाम उसका महात्मा मंदिर है और गांधी जी के उसके ऊपर है ना आदर्शों के ऊपर उसको डिज़ाइन किया है, तो आप वहाँ पर अल्कोहल और ये सब चीज़ें जो है नहीं, इवन फाइव स्टार होटल में बाकी सब जगह पर अलाउड है, यहाँ पे फाइव स्टार होटल में अभी वो नहीं अलाउड है, जबकि हो सकता है लेकिन अभी उस पर विचार चल रहा है।
हम्म। जी। हम्म। नहीं दे सर्व कर सकते। ठीक। हम्म।
होटल का रेवेन्यू पिछहत्तर करोड़ है सालाना,
जबकि कोई अल्कोहल इसमें फूड एंड बेवरेजेस में अल्कोहलिक बेवरेजेस तो है ही नहीं।
है ही नहीं।
जी।
लोग जो हैं अहमदाबाद या दूसरे शहरों से सिर्फ वीकेंड गुजारने के लिए यहाँ पे आते हैं। Hundred percent occupancy of hotel कई सारे दिनों रहता है।
मतलब लोगों के लिए लोग आते हैं किसी टूरिस्ट स्पॉट पे आके एक अच्छा होटल लेते हैं। लोगों के लिए होटल ही टूरिस्ट स्पॉट है।
यस, ये ये जो है टूरिस्ट स्पॉट है, अपना सेल्फी स्पॉट है, जो स्टेशन है उस पर हमने सेल्फी के ना, तो ये एक बहुत बड़ा जिसको कहते हैं ना डेस्टिनेशन बना है।
जी। हम्म। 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 जी।
जो हमारा कॉन्सेप्ट था कि स्टेशन के लिए सेवन सीज, जिसमें एक सी था सिटी सेंटर की तरह से स्टेशन एक्ट करे, तो ये एक सिटी सेंटर की तरह से भी पूरा एक्ट करता है।
हम्म। जी। करेक्ट।
तो वो एक जो विजन प्रधानमंत्री जी का था, वो ये प्रोजेक्ट उसको पूरा करने में, उसको अचीव करने में मैं कहूँगा बहुत हद तक सक्षम हो पाया।
जी। तो ये one of the most successful projects में से एक कहा जाएगा और एक देश का सबसे कमाल का railway station में से गिना जाएगा। सही कह रहा हूँ सर?
बिल्कुल, ये एक डेमोन्स्ट्रेशन प्रोजेक्ट की तरह से है, क्योंकि यहाँ पर एक टेक्नोलॉजी का डेमोन्स्ट्रेशन कि आप इस तरह से एयर स्पेस को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री जी ने नवंबर 2014 में अपने एक भाषण में कहा था कि ऊपर से आप पैसा बनाओ और नीचे से ट्रेन चलती रहे।
जी। जी। करेक्ट। हाँ।
तो ये उनके उस विजन को पूरा करता है कि आप ऊपर से पैसा बना रहे हो और नीचे ट्रेन चल रही है।
करेक्ट। जी। जी।
ये बहुत सारे ऐसे शहर जहाँ पर ज़मीन बहुत कॉस्टली है, उस जगह पर क्योंकि आप एक्चुअली एयर स्पेस जो है वो क्या है, लैंड क्रिएट कर रहे हो।
जी। करेक्ट, हाँ।
तो मुंबई जैसा शहर है जहाँ पर लैंड की कॉस्ट प्रोजेक्ट की कॉस्ट का अस्सी परसेंट होती है, तो वहाँ पर आप इस तरह का आप क्रिएट कर सकते हो।
करेक्ट, हाँ।
अगर आप देखें नवी मुंबई के अंदर, वाशी के अंदर इस तरह का एक एक्सपेरिमेंट पहले हो चुका है जहाँ पे ऑफिस बिल्डिंग्स बनी थी, बट वो रनिंग ट्रैक के ऊपर नहीं बनी थी, ट्रैक बाद में डाला गया, पहले बनाया उसके बाद नीचे सबअर्बन का ट्रैक डाला गया।
जी। करेक्ट। करेक्ट। ट्रैक बना दिया गया। जी।
सो यहाँ पर ये इसमें जो है डबल डेकर गुड्स ट्रेन भी चल सकती है तो वो सब इलेक्ट्रीफाइड निकल सकती तो वो सारा पूरा प्लान करके डिज़ाइन करके वो भी पहली बार ही सारा का सारा आर वगैरह सबसे हमको अप्रूव कराना पड़ा।
जी। जो डबल डेकर भी आराम से निकल सकती है। जी।
तो वो सारे सिस्टम्स पूरी इंडियन रेलवे के लिए हमने यहीं पर जिसको कहते हैं ले डाउन किया। तो ये एक बहुत मायनों में मैं ये कहूँगा कि एक मील का पत्थर है, स्टेशन डेवलपमेंट का उत्कृष्ट नमूना है।
जी।
सिटी सेंटर कैसे उसको बना सकते हैं, कैसे पूरी लोकल इकोनॉमी को डेवलप कर सकते हैं, उसका एक उत्कृष्ट नमूना है। इस प्रोजेक्ट के आने के बाद जो दो दूसरी तरफ़ जो ख रोड थी, जो स्टेशन की दूसरी तरफ़ थी, उस तरफ़ बहुत सारा डेवलपमेंट हो गया, वो सारा पूरा एरिया ओपन अप हो गया।
हम्म। जी।
तो जो एक सैंटियागो कालाट्रावा एक बहुत बड़े आर्किटेक्ट हुए हैं, उनका कहना है कि सिटी स्टेशन कैन जिसको कहते हैं ना, can can relive the city.
Correct.
तो वो ये वाला जो स्टेशन है रीडेवलप, इसने उसको ज़िंदा कर दिया।
ज़िंदा कर दिया इसने शहर को।
और एक और जो ग्लोबल नॉर्म जो अभी तक देखा गया है कि अगर आप एक रुपये लगाते हैं स्टेशन डेवलपमेंट में, तो लोकल इकोनॉमी को लगभग तीन गुना से पाँच गुना का फ़ायदा होता है,
हम्म। हम्म। एक रुपये लगाते हैं तो कम से कम तीन से पाँच रुपए का फ़ायदा लोकल इकोनॉमी को होता है।
लोकल इकोनॉमी को होता है। तो वो ये प्रोजेक्ट मैं कहूँगा काफ़ी हद तक करने में सक्षम हुआ।
साबित करता है।
अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें और होनी, क्योंकि गांधीनगर जो है वो शहर धीरे धीरे अभी मैं कहूँगा डेवलप हो रहा है, क्योंकि गांधीनगर शहर में बसे हुए कई साल हो गए हैं, लेकिन अभी भी पूरी तरह से उस तरह से जीवंत नहीं है जिस तरह से अहमदाबाद है।
जी। हम्म। ठीक बात है सर।
तो ये उसको उस डायरेक्शन में लेके जाने के लिए काफ़ी हद तक कामयाब।
सर फ्यूचर क्या है? फ्यूचर क्या है? इस स्टेशन का, देश के स्टेशनों का क्या फ्यूचर है सर?
मैं ये कहूँगा कि बहुत ब्राइट फ्यूचर है, क्योंकि सरकार का एक फोकस है कि स्टेशंस को रीडेवलप करके उनको airport like facilities at stations देनी है।
हम्म। जी। करेक्ट।
आज की डेट में स्टेशन जो है वो आपका पहला प्रतिबिंब है।
हम्म।
जो भी कोई रेलवे को यूज़ करना चाह रहा है एज मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट, तो वो स्टेशन पे आता है।
जी।
अभी स्टेशन नॉर्मली एक कंजेशन का काफ़ी हद तक जिसको कहते हैं ना, बहुत सारे भानुमति का कुनबे वाले स्ट्रक्चर्स होते हैं, उस तरह का सा एक है ना उदाहरण देते हैं।
करेक्ट। करेक्ट। जी।
कई सारी जगह पे है ना आपको उस तरह की एमेनिटीज़ नहीं मिल पाती हैं, कन्वीनियंस नहीं मिल पाती, मॉडर्न डे को रिप्रेजेंट नहीं कर पाते हैं, जैसे हमारे एयरपोर्ट्स हुआ करते थे।
मॉडर्न डे को रिप्रेजेंट नहीं कर पाता। जी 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 जी।
बट जो जो एयरपोर्ट्स आपके रीडेवलप हो गए हैं, कमाल हो गए, वर्ल्ड क्लास मतलब नंबर वन वर्ल्ड के हो गए।
कमाल हो गए वो सर, वर्ल्ड क्लास। ठीक है।
उसी तरह से जो हमारे स्टेशंस जो अब ये डेवलप हो रहे हैं और सरकार अब चालीस पचास हज़ार करोड़ रुपए लगा रही है बहुत सारे स्टेशन को रीडेवलप करने के लिए, अपना पैसा पूरा लगा रही है, तो उससे इस तरह का एक वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर पूरा डेवलप होगा।
जी।
जो अगर आप देखें हबीबगंज जो अब रानी कमलापति स्टेशन है, एक बहुत साधारण सा स्टेशन था जिसको रीडेवलप करने के बाद आज की डेट में भोपाल जो मेन स्टेशन था उस स्टेशन से ज़्यादा खूबसूरत है, ज़्यादा उसमें फुटफॉल है पैसेंजर्स का और नॉन पैसेंजर्स का भी।
जी। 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 करेक्ट।
वो एक सिटी सेंटर की तरह से बन गया पूरा।
जी जी जी।
वहाँ पर होटल भी आ रहा है, वहाँ पर ना ऑफिसेज भी आ रहे हैं, वहाँ पर अभी एक है ना जो डेवलपर की प्लानिंग है तो हॉस्टल की भी है ना कुछ प्लानिंग कर रहा है, हॉस्पिटल की भी प्लानिंग कर रहा है, Five Star hotel की भी प्लानिंग कर रहा है, बजट होटल की भी प्लानिंग कर रहा है, तो सिनेमा हॉल की भी प्लानिंग कर रहा है, मॉल की भी प्लानिंग कर रहा है।
जी। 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 हुँ।
मतलब एक railway station एक्चुअली वो इस तरह का होना चाहिए, वो सिटी सेंटर रेल मॉल की तरह से, कहीं जाने की ज़रूरत ना पड़े।
हम्म। शहर में कहीं और जाने की ज़रूरत ही ना पड़े। हर काम आपका वहीं हो जाए।
जैसे आप एयरपोर्ट पर जाते हैं, बेंगलोर में आज की डेट में लोग एयरपोर्ट पे खाना खाने के लिए जाते हैं, मतलब transportation should be one of the functions.
बिल्कुल, हाँ। Correct, हाँ।
तो सिटी सेंटर में जैसे आप जाते हैं ना, वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें होती हैं,
नहीं भी ट्रैवल कर रहे हो तो भी आप जाके उस जगह को एन्जॉय करें।
लोग एयरपोर्ट पर सिर्फ मीटिंग करके फिर वापस एयरपोर्ट से वापस हो जाते हैं।
करेक्ट, जी।
तो इस तरह की आपको फैसिलिटी होनी चाहिए। अभी जैसे हम एक साउंड प्रूफ स्टूडियो के अंदर बैठे हैं, तो अगर वहाँ पर कोई मीटिंग रूम हो, रहने की जगह हो जहाँ पे आप शांति से सो के सो सकें, क्योंकि रेलवे पे हैं रिटायरिंग रूम्स हैं, लेकिन वो कंटिन्यूसली अनाउंसमेंट आता रहता है, तो वो आपको डिस्टर्ब करता है।
जी। जी, जहाँ जी, जी। करेक्ट। जी, जी। करेक्ट।
लेकिन अगर आप इस तरह का, क्योंकि यहाँ पे जैसे हमने होटल में नॉट ओनली साउंड प्रूफ, हमने बुलेट प्रूफ भी है ना रूम्स बनाए, क्योंकि यहाँ पर हमने प्रेसिडेंशियल स्वीट वगैरह उस हिसाब से बनाया कि देशों के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति आके इसमें रह सके।
जी। अच्छा। हुँ, डिग्निटरीज़ भी आएँगे। जी, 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 कमाल।
सो उसमें करीब आठ, मतलब एक प्रेसिडेंशियल स्वीट है, लेकिन आठ इस तरह के रूम्स हैं जो बुलेट प्रूफ हैं, जिसके अंदर हेड्स ऑफ द स्टेट आकर रुक सकते हैं।
हाँ। हाँ। जी। जी, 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 कमाल।
इसमें हाँ एक एक चीज़ और अभी जो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इसको बनाते दौरान कोविड आ गया था, और कोविड वाले चैलेंज को हमने कैसे जो है उसको एनकाउंटर किया, और फिर भी हमने इस प्रोजेक्ट को जुलाई 2021 में हमने इसको मार्च 2020 में दुनिया बंद कोविड के कारण, और हमें तो प्रोजेक्ट ख़त्म करना है।
जी। जी। हाँ। हाँ। क्या किया सर? जी।
खैर जो सरकार के रेस्ट्रिक्शंस हैं वो सरकार के रेस्ट्रिक्शन हमको फॉलो भी करने हैं।
जी। जी।
कुछ कुछ चीज़ें ऐसी थी जो हमारी दूसरे देशों से आनी थी,
जी।
तो अब हमको वो वाली चीज़ें जो है वहाँ से लेके भी आनी है, लेकिन हम बाहर नहीं जा सकते इंस्पेक्शन करने के लिए।
जी।
तो फिर हमने उसके लिए भी एक यूनिक मेथड निकाला कि हमने अपनी जो एम्बेसीज हैं उनको यूज़ किया कि भाई आप हमारे बिहाफ पे जाके इंस्पेक्शन करिए, और उनके जो डिटेल्स हैं वो उतने सारे भेजिए।
हाँ। हुँ।
फिर उनका जो मूवमेंट है वो मूवमेंट, क्योंकि शिप्स बड़े रेस्ट्रिक्टेड थे, वो बहुत सारा लॉजिस्टिकल चैलेंजेस थे, तो वो हमको सारा मॉनिटर पूरा करना पड़ा।
हुँ।
लेबर जो है, क्योंकि आप एक से नंबर से ज़्यादा लेबर नहीं रख सकते, उनका पूरा सोशल डिस्टेंसिंग और वो सारे नॉर्म्स फॉलो करने हैं।
हुँ। हुँ।
कोविड जो है किसी को ना हो जाए उसकी पूरी केयर लेनी है, उनकी इंश्योरेंस हमने सबकी कोविड की कराई जो भी वहाँ पर साइट पर काम कर रहे थे।
हुँ। हुँ।
जो लेबर कहीं कहीं से आ रही थी, क्योंकि हमें काम एक डेट पे करना है, अब वो लेबर जो चली भी गई उनको बुलाना भी है, तो उनका तो रेलवे की तरफ से भी बहुत योगदान रहा इसमें कि हर चीज़ को अगर कोई ड्राइंग अप्रूवल होनी है, कोई सीआरएस के पास जानी है, कोई डिवीजन से अप्रूव होनी है, चाहे हेडक्वार्टर से अप्रूव होनी है, तो सारा अप्रूवल कहीं से लेबर का मूवमेंट, कहीं से मटेरियल का मूवमेंट, तो ये सारा हमको कोविड के दौरान ये सब चीज़ें करनी पड़ी।
हुँ। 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 हुँ।
एक और बहुत विशेष चीज़ जो हमको बाद में पता लगी कि Five Star hotel हमने इंटीरियर डिज़ाइन कर दिया, सब कुछ कर दिया, तो बिल्डिंग तो बन गई।
हुँ।
अब जो आपके टॉवल है, गद्दा है, चादर है, नहाने की टॉयलेटरीज हैं, कटलरी हैं, तरह तरह की कटलरी होती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
अब ये सब चीज़ें, किचन का सामान है, जिम का सामान है, स्पा का सामान है, अब वो सारा सामान भी खरीदना है।
हम्म।
तो नौ हज़ार के करीब आइटम्स होते हैं।
नौ हज़ार के करीब?
जी हाँ, एक फाइव स्टार होटल के अंदर।
एक फाइव स्टार होटल के अंदर नौ
अब वो नौ हज़ार आइटम हमको गवर्नमेंट बिडिंग सिस्टम में फाइव स्टार होटल के लिए खरीदने हैं।
तो हर एक आइटम अलग से रजिस्टर होते हैं?
जी हाँ, तो हमने कोशिश की कि हम जैम से खरीद सकते हैं क्या।
हाँ।
अब हमको सेफ खरीदनी है।
हम्म।
अब जो सेफ बेचने वाला है, अब वो ज़रूरी नहीं जैम के ऊपर रजिस्टर्ड हो, जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग मार्केट जो है ई कॉमर्स मार्केट है।
हम्म। करेक्ट।
तो पहले हमने जैम पे रजिस्टर करने की कोशिश की, इधर टाइम रन कर रहा है, हमको एक डेट तक खोलना है, और उधर जो है हमारा अच्छा फॉर्मल इनॉग्रेशन से पहले हमें ड्राई रन्स और सारे वो सब चीज़ें भी करनी है, हमें इधर प्रोक्योर भी करना है कि बिना उसके वो चालू नहीं हो सकता।
हम्म। करेक्ट।
अब गद्दे भी हमें एक क्वालिटी के चाहिए, तो ऐसा नहीं कि हम कहीं कहीं से भी कुछ लेके आ सकते हैं।
हाँ। हाँ।
तो नौ हज़ार लो आइटम्स हैं। फिर फाइनली हमने उनका ओपन टेंडर, उनका है ना कौन कौन से ग्रुपिंग कर सकते हैं, वो सारी ग्रुपिंग करके नंबर ऑफ़ टेंडर्स वो उनके अवार्ड किए, अवार्ड करके फिर उनके स्पेसिफिकेशंस बनाओ, सबके टेंडर निकले, सबके अवार्ड किए, सप्लाई कॉन्ट्रैक्ट किए बेसिकली, और उनको अवार्ड करना है, उनको टाइमली लेके आना है, किस जगह से आएंगे, उतनी सारी एजेंसी से कोऑर्डिनेट करना और फिर फाइनली पहुंचाना, क्योंकि it was like an orchestra.
हाँ। हाँ। उनके भी टेंडर निकलेंगे। हाँ। हाँ। हाँ।
उस ऑर्केस्ट्रा के अंदर इतने सारे प्लेयर्स थे कि कोई भी बिदक सकता है, और उनको सबको तालमेल में बैठा के और फिर एक प्रोजेक्ट को एक डेट पर डिलीवर करना, तो वो एक चैलेंज का काम था, जिसके अंदर मैं कहूँगा कि गवर्नमेंट ऑफ गुजरात का बहुत सपोर्ट रहा, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे का बहुत सपोर्ट रहा, और उसी के कारण ये सब चीज़ें हो पाई।
<laughs> सही बात है सर। हाँ। हाँ। जी। जी।
जो फायर का अप्रूवल है, अब फायर टेंडर जो है, जो फायर डिपार्टमेंट है, उसका कहना था कि ये फायर टेंडर चारों तरफ घूमना चाहिए।
जी। हाँ। हाँ।
अब चारों तरफ घूमना चाहिए, अब railway station के चलते हुए ट्रैक में आप चारों तरफ कैसे घुमाओगे उसको?
ठीक बात है। हाँ।
तो उनके साथ फिर हमने कहा कि आप बेसिक्स पे जाइए, घुमाने वाली जो चीज़ है
हम्म। हम्म।
वो वाली कि वो तो वो कह रहे थे कि भाई आप उसको फायर टेंडर ऊपर पहुंचा दो और पूरी जो होटल की बिल्डिंग है उसके चारों तरफ वो घूमेगा।
हम्म।
तो आप फायर, आप उतना सौ मीटर बाई सौ मीटर के इस केस में आपके पास ये जगह ही नहीं है, आपको स्विमिंग पूल भी बनाना है, आपको है ना बैंकेट एरिया भी है, सब कुछ चीज़ें।
हम्म। हम्म।
तो हम फिर बेसिक प्रिंसिपल्स पे गए।
हम्म।
अच्छा, बिल्डिंग अप्रूवल हम ही को करना है, हमें सेफ भी रखना है और कल को इसमें हेड ऑफ द स्टेट भी रखना है।
जी। जी।
सो फिर हम बेसिक्स पे गए, हमने उनको बताया कि ये बताइए बुर्ज खलीफा पे कौन सा फायर टेंडर घूम के आग बुझाएगा?
<laughs> ठीक है।
जब सौवें माले पे आग लगेगी तो आपका फायर टेंडर 24 मीटर के बाद नाकाम है, और हम तो 23 मीटर से चालू होते हैं, तो आपका फायर टेंडर तो नहीं कुछ कर सकता।
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। जी।
तो ऐसी बिल्डिंग के लिए भी वो भी फायर प्रूफ बन, जिसको कहते हैं ना, उसके लिए बनती है फायर को देखते हुए।
बनती है। हम्म।
तो हम हम फायर का वो वाला सिस्टम लेते हैं जो उस तरह की बिल्डिंग्स में होता है। तो हमने वो सारा सिस्टम इसके अंदर प्रोवाइड किया कि ताकि वो फायर टेंडर को जो घुमाने वाला रिक्वायरमेंट, ये भी पहली बार हुआ।
जी। क्या सिस्टम है सर वो बेसिकली?
इसेंशली ऐसा ना कि अगर कहीं फायर होती है, पहली चीज़ तो आप है ना फायर जो है रिटार्डेंट मटेरियल जहाँ तक यूज़ करते हैं, फिर फायर अगर होगी तो स्मोक डिटेक्शन, और स्मोक डिटेक्शन के बाद जो आपका एक्शन है कि वो स्प्रिंकलर से होना है, गैस से होना है, किससे होना है, तो वो सब चीज़ें हो पाएँ।
करेक्ट। करेक्ट जी। जी।
तो वो सारे सिस्टम्स जो हैं जो आप एक किसी इस तरह की मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में जो हाई राइज होती हैं जिसमें आप करते हो, क्योंकि फायर टेंडर 24 मीटर के ऊपर उसकी सीढ़ी नहीं जाती, तो मुंबई के अंदर तो इसका मतलब कोई बिल्डिंग ही नहीं बन सकती।
हम्म। करेक्ट। जी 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 करेक्ट। जी करेक्ट <laughs> बिल्कुल सर हाँ।
वो वाला सिस्टम आप हर जगह पे यूज़ करते हैं, वही वाला सिस्टम जो है यहाँ पे।
यहाँ भी यूज़ हुआ।
तो ये वाली चीज़ गांधीनगर फायर डिपार्टमेंट के लिए जो है पहली बार था, क्योंकि ये टॉलेस्ट बिल्डिंग है गांधीनगर।
हम्म। सर जिस व्यक्ति ने पेपर पे डिज़ाइन बनाया था इसका, यानी कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने, बनने के बाद उनका क्या रिएक्शन था सर? अगर आपको कुछ पता हो सर इस बार।
नहीं, मैं तो क्योंकि इस प्रोजेक्ट पर शुरू से ही रहा हूँ, क्योंकि लोगों को विश्वास नहीं था।
जी। जी।
वो कहते थे आप प्रधानमंत्री जी का नाम लेके जो है हमें परेशान कर रहे हैं, क्योंकि जब हम रेलवे बोर्ड में चेज़ कर रहे होते हैं कि आप एस्टिमेट जल्दी सैंक्शन कर दीजिए, कि आप प्रधानमंत्री जी का नाम लेके हमें परेशान कर रहे हैं।
जी। जी।
तो जब प्रधानमंत्री जी के मुखारविंद से जब इसका फाउंडेशन स्टोन ले हुआ और उन्होंने बोला कि मेरे को बहुत जो है सुख और शांति का महसूस हो रहा है कि ये प्रोजेक्ट का मैं आज फाउंडेशन स्टोन रख रहा हूँ, और प्रधानमंत्री जी ने ही 16 जुलाई 2021 को इसको इनॉग्रेट भी किया।
हाँ। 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 जी। जी। इनॉग्रेट किया।
तो नॉट ओनली उन्होंने फाउंडेशन स्टोन रखा, एंड डेफिनेटली उनका एक जिसका विजन था, उस विजन को हम उसको जो है बनाने में उसके हिसाब से हम कामयाब रहे।
जी। जी।
तो प्रधानमंत्री जी का इस पर हमें काफ़ी
जी।
बधाई मिली, तो काफ़ी वो खुश थे, और जो उनका विजन था डेमोन्स्ट्रेशन प्रोजेक्ट वाला, वो इस ये प्रोजेक्ट पूरा।
जी। सक्सेसफुल हुआ। सर जेके सुपर पॉडकास्ट की तरफ से मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। धन्यवाद इसलिए कि आपने समय निकाल के आए और हमें ये कहानी सुनाई, पर धन्यवाद इसलिए भी कि आपने भारत को, इंडिया को, हिंदुस्तान को एक ऐसा railway station दिया जो हमारी कल्पना से दूर था, हमने सोचा नहीं था, और आपने उस सिटी की इकोनॉमी को एक बहुत तगड़ा बूस्ट दिया। आपका काम सर कौन सी किताब में लिखा जाएगा ये तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन कमाल का काम था सर। बहुत बहुत शुक्रिया सर जेके सुपर पॉडकास्ट पे आने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद sir।
Thank you, thank you very much.
sir.